Hi everyone, welcome back to dksharmaeducationhub. तो आज के लेक्चर में हम ancient history के रिवीजन को ही कंटिन्यू करेंगे। सो, हम कवर कर चुके थे up to the Nanda's dynasty. Nanda का एंड कैसे हुआ, चंद्रगुप्त मौर्य ने कैसे मौर्यन एम्पायर को एस्टेब्लिश किया। बट एज I said, हम बातचीत जब कर रहे थे 600 BCE की, जहाँ पे महाजनपद्स इमर्ज कर रहे थे, ठीक है। कितने महाजनपद्स थे? तो 16 थे, जिनके बारे में मेंशन किया गया है अंगुत्तर निकाया में। किस नाम से? तो सोलासा महाजनपद्स में, ठीक है। उस टाइम पे ये सारी चीज़ें तो यहाँ पे इस रीजन में इमर्ज कर रही थी। इवन गंधार और कंबोज जो आज के अफगानिस्तान वाले एरिया में मिल जाएगा, तक्षशिला जो कि आज के पाकिस्तान वाले रीजन में मिल जाएगा, यहाँ पे तो हो गए सोलासा महाजनपद, ये इमर्ज कर रहे थे by the time being. But उसी टाइम हम देखते हैं कुछ फॉरेन इन्वेजन्स भी होते हैं। फॉरेन इन्वेजन्स कहाँ से हुए? From the western side. One by one understand करेंगे। दो फॉरेन इन्वेजन हमें मिलेंगे। सबसे पहले पर्शियन आ जाएगा। पर्शियन यानी कि ईरान वाला रीजन जो है, जब अटैक करता है टुवर्ड द इंडिया, उस टाइम पे इंडिया जो था वो अखंड भारत हुआ करता था, ठीक है। एंड जो दूसरा अटैक मिलेगा हमें वो मिलेगा हमें macedonian attacks. आप अलेक्जेंडर के बारे में सुनते हो तो अलेक्जेंडर आएगा इन द macedonian attack, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये पीडीएफ मैं कंपाइल करके आपको टेलीग्राम में ऐड ऑन कर दूंगी। अगर टेलीग्राम का लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा what you have to do, एक पेन और नोटबुक साथ में कैरी करके रखो, जो चीज़ें मैं इंपॉर्टेंट बता रही हूँ उनको नोट डाउन करते रहो, ठीक है। So we are starting with the Persian invasions. Persian invasion बोल लो या फिर पर्शियन अटैक्स बोल लो, जो आपको सूटेबल लगे, ठीक है। सो सबसे पहले कंटेम्प्रेरी आपको किस टाइम पीरियड के मिलेंगे, तो सिक्स सेंचुरी BCE। और इसी टाइम पे क्या था, महाजनपद भी फ्लरिश कर रहे थे, तो ये चीज़ याद रखनी पहले तो। महाजनपद भी किस टाइम पे फ्लरिश करने लगे, सिक्स सेंचुरी BCE में, तो उसी टाइम पे पर्शियन इन्वेजन भी हमें देखने को मिलेगा। जहाँ पे बात करेंगे अगर महाजनपद की, तो वो इस रीजन में फ्लरिश कर रहे हैं महाजनपद, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा आपका पर्शिया। पर्शिया में क्या हो रहा था वो चीज़ देखो। As I told you earlier कि जो मगध था, मगध आज के आपको बिहार वाले एरिया में मिल जाएगा, यहाँ पे आपको मगध मिल जाएगा। मगध जो था काफ़ी स्ट्रांग हो गया था और हमने देखा किस तरह से राइज होता है मगध का। तीन डायनेस्टीज़ हमने लास्ट लेक्चर में देखी थी, एक थी हर्यंका डायनेस्टी, दूसरी थी शिशुनाग एंड तीसरी थी नंदा डायनेस्टी। हर्यंका डायनेस्टी में आपने तीन किंग्स इंपॉर्टेंटली पढ़े थे। सबसे पहले फाउंडर आते हैं बिंबिसार। बेसिकली वैसे तो इनके दादाजी ने करा था, बट जो इंपॉर्टेंट किंग आते हैं वो बिंबिसार ही आते हैं। उसके बाद अजातशत्रु के बारे में हमने पढ़ा था। अजातशत्रु ने फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी राजगीर के अंदर। इसी तरह से अजातशत्रु के बाद हमने देखे थे उदयन, ठीक है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट किंग नहीं थे, बस पाटलिग्राम में एक विलेज बनाया था जो कि बाद में पाटलिपुत्र बना और आज के टाइम को उसको हम पटना से जानते हैं। फिर इनको मार देते हैं, एक इनके ही ऑफिशियल होते हैं जो थे शिशुनाग, तो शिशुनाग पहले किंग बनते हैं। सेकंड यहाँ पे काला शोका बन जाते हैं। काला शोका ने सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई, कहाँ करवाई तो वैशाली में करवाई। तो अभी तक दोनों बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई, that is in Bihar वाला एरिया।
कालाशोका के बाद महापद्मानंद आते हैं और नंदा डायनेस्टी एस्टेब्लिश करते हैं। बहुत सारे टाइटल मिले थे, एक रथ बोला था, क्षत्रियंत का बोला था कि सभी क्ष-, क्षत्रियों का नाश करने वाला। कुछ बोलते थे ये शूद्र थे, कुछ बोलते थे कि हमें नहीं पता कि इनकी क्या कास्ट हुआ करती थी। इसके बाद आते हैं धनानंद। धनानंद ने कैसे विष्णुगुप्त, जिनको हम चाणक्य भी कहते हैं, उनकी बेइज्जती करी अपने दरबार के अंदर, और फिर चाणक्य ने कसम खाई थी कि जो नंदा डायनेस्टी है इसको मैं जड़ से ख़त्म करूंगा। और फाइनली विष्णुगुप्त ने किसको ट्रेन करा? चंद्रगुप्त मौर्य को। और कौन सा यहाँ पे डायनेस्टी शुरू हो जाता है? तो चंद्रगुप्त मौर्य का, दैट इज़ मौर्यन एम्पायर। अभी तक हम डायनेस्टी वर्ड यूज़ कर रहे थे, चंद्रगुप्त मौर्य जब एस्टेब्लिश करते हैं मौर्यन तो बोलते हैं मौर्यन एम्पायर, क्योंकि तब बना था प्रॉपर अखंड भारत, इतना रीजन, ये सारा जो होगा ये चंद्रगुप्त मौर्य के अंडर आ जाएगा, ठीक है। सो अभी हम क्या देख रहे हैं, that is the Persian invasion. यहाँ पे ईस्ट डायरेक्शन में देखो, ये होती है आपकी direction north south east west. East में आप देख रहे हो कि मगध जो है ये काफ़ी ज़्यादा राइज कर रहा है, स्ट्रांग होता जा रहा है। वहीं पे यहाँ पे दो और आपके महाजनपद थे, एक था गंधार, एक था कंबोज। जहाँ पे मगध आपके ईस्ट डायरेक्शन में स्ट्रॉन्ग कर रहा था, ये गंधार और कंबोज वीक हो रहे थे, इनके आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे, लड़ाइयाँ हो रही थी, और जब नियर बाय पड़ोसियों के बीच में लड़ाई होती है तो अल्टीमेटली चीज़ें वीक हो जाती हैं। तो ये आपस में लड़ रहे हैं गंधार और कंबोज में, तो यहाँ से आ रही है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, और इसी वजह से इनकी वीकनेस हमें देखने को मिली। पर्शिया में उस टाइम पे कौन सा एम्पायर चल रहा है, तो वहाँ पे चल रहा है एक्मेनियन एम्पायर, एक्मेनियन एम्पायर। यहाँ पे जो फर्स्ट किंग आएंगे वो हैं साइप्रस। साइप्रस जो है यहाँ पे फर्स्ट रूलर आएंगे किस एम्पायर के, तो एक्मेनियन एम्पायर। और इंडियन सोर्सेज के अकॉर्डिंग इनके हमें एविडेंसेस मिलते हैं। साइप्रस को बोला जाता है इंडियन सोर्सेज में कुरुश। क्या बोलते हैं? कुरुश। कुरुश वर्ड कहाँ पे मेंशन मिलेगा आपको, तो जो हमें इंडिया के सोर्सेज मिलेंगे, इंडिया की बुक्स मिलेंगी, तो उन सभी में इनको क्या मेंशन करा गया है, तो कुरुश के नाम से जाना जाता है। किसको? साइप्रस को, ठीक है। That is the first thing जो आपको याद रखनी है। जैसे अगर हिंदू सोर्सेज की बात करें हम, तो हिंदू कुश के बारे में बात करी गई है। हिंदू कुश वाला रीजन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, हिंदू कुश की पहाड़ियाँ, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा हिंदू कुश, हिंदू कुश। हिंदू कुश जो है यहाँ पे कौन फ्लरिश कर रहा है, तो यहाँ पे कपिला फ्लरिश कर रहे हैं। कपिला, कपिला बोल लो, कपीशा बोल लो, तो ये दोनों फ्लरिश कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो अटैक करता है साइप्रस वो किसके ऊपर करता है, इसी कपीशा पे। तो साइप्रस ने इंडिया के अंदर कहाँ पे अटैक करा सबसे पहले, तो हिंदू कुश के पास में जो डायनेस्टी एस्टेब्लिश कर रही थी, कपिला डायनेस्टी या फिर कपीशा, तो वहाँ पे क्या करते हैं, अटैक करते हैं। तो साइप्रस का जो first attack, first पर-, फर्स्ट पर्शियन अटैक जो होता है साइप्रस का, वो कहाँ पे होता है, कपीशा पे। कपीशा कौन से रीजन में, हिंदू कुश वाले एरिया में, ठीक है। तो ये तो होगी साइप्रस की स्टोरी। सेकंड आते हैं डेरियस, ठीक है, डेरियस आते हैं सेकंड पर्शियन जो अटैक होगा, ये आते हैं अराउंड 516 BCE। एक इंस्क्रिप्शन मिलता है जिसको बोलते हैं बेहुस्तान इंस्क्रिप्शन।
बेहुस्तान इंस्क्रिप्शन हमें मिलता है ईरान के अंदर, उसके ऊपर हमें डिटेल्स मिलती हैं अबाउट द डेरियस। और ये बोला जाता है कि जो डेरियस था इसने कैंपेन्स करी थी इंडिया के अंदर, बहुत सारी कैंपेन्स करी, कहाँ पे, इन इंडिया। तो डेरियस की जो कैंपेन्स हैं वो हमें कहाँ से पता चलती हैं, तो Behistun inscription very important point. और ये बेहुस्तान इंस्क्रिप्शन है कहाँ पे, तो ईरान में है। सेकंड आते हैं जीजिस, क्या बोलते हैं इनको, जीजिस। इनके बारे में हमें क्या चीज़ पता चलती है कि इन्होंने इंडियन सोल्जर्स को रिक्रूट किया था, ठीक है। आज भी हम देखते हैं हमारी जो इंडियन आर्मी है वो डिफरेंट कंट्रीज़ में जाती हैं, रिक्रूट होती हैं। तो उसी तरह से जो जीसस थे इन्होंने भी क्या किया था, जीसस नहीं है ये, जीजिस है, जीजिस, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, इंडियन के जो सोल्जर्स थे उनको रिक्रूट करा था, ठीक है। और क्यों रिक्रूट करा था, बिकॉज जो जीसस थे, जीजिस थे, इनका फर्दर यहाँ पे ग्रीक वाला रीजन आ जाएगा। तो ग्रीक और एक्मेनियन एम्पायर के बीच में भी आपस में बन नहीं रही थी, राइवलरी हो रखी थी। तो जो जीसस था इसको अटैक करना था कहाँ पे, ग्रीक में। तो जब इनको अटैक करना था ग्रीक में तो इन्होंने क्या किया, इंडियन सोल्जर्स को रिक्रूट करा और फिर ये लोग यहाँ से फाइट करने के लिए चले जाते हैं, ठीक है। दैट इज़ द ओवरव्यू। अगर इसके बारे में आपको डिटेल देखनी हो और ज़्यादा एक्सपांड करके पढ़ना हो तो आप एंशिएंट हिस्ट्री वाली प्लेलिस्ट ओपन कर लेना, उसमें आपको और ज़्यादा डिटेल्स मिल जाएंगी। जस्ट गिव मी अ सेकेंड, मुझे देखना था कि मैंने रिकॉर्डिंग ऑन भी करी है या नहीं। यस, डन डन। चलिए, तो अब आपको पता होना चाहिए अगर पर्शियन अटैक हुए इंडिया के अंदर तो क्या हमारा कोई कल्चरल कांटेक्ट हुआ, क्या हमें कुछ सीखने को मिला या वो लोग कुछ हमसे सीख के गए। तो यस, बहुत सारे इम्पैक्ट्स पड़े। हम बात करेंगे इंडिया ने क्या चीज़ें सीखी, ठीक है, उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो पर्शियन इन्फ्लुएंस कल्चर के अकॉर्डिंग आज भी देखने को मिलता है इंडिया में, तो कल्चरल कॉन्टैक्ट आपको मिल जाएगा, that is the first thing. Trade बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर गया पर्शिया के साथ, ईरान के साथ। आप क्या पढ़ते हो, यहाँ पे ईरान आता है, ईरान का यहाँ पे एक पोर्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट पोर्ट। और अगर आप 2024 में इसको पढ़ रहे हो तो चाबहार पोर्ट इसको बोलेंगे। और चाबहार पोर्ट का 10 साल के लिए ये इंडिया का हो चुका है, ठीक है। तो 10 साल के लिए इंडिया का हो चुका है। और हम एक international north south transport corridor चला रहे हैं जिसमें चार कंट्रीज़ आती हैं, one is India, second is Iran and third one is Azerbaijan and fifth one is Russia. तो रशिया के साथ कनेक्टिविटी को इंक्रीज़ करने के लिए हमने I N S T C बनाया हुआ है। तो ईरान में हमें दिक्कत आ रही थी, तो अब चाबहार पोर्ट हमारे अंडर आ चुका है टेन ईयर्स के लिए और ऑटोमेटिकली वो इंक्रीज़ होता जाया करेगा, ठीक है। So that was the important one, तो इसको भी याद रख लेना है, करंट अफेयर से इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ईरान से चाबहार पोर्ट मिल चुका है, तो सेंट्रल एशिया के साथ हमारी कनेक्टिविटी इंक्रीज़ करेगी। अजरबैजान की भी हमें परमिशन मिल चुकी है, तो यहाँ से हम यूरोप के साथ कनेक्टिविटी इंक्रीज़ करेंगे और फाइनली रशिया के साथ, ठीक है। सो चाबहार पोर्ट की इंपॉर्टेंस है। तो ट्रेड एंड कॉमर्स में अगर हिस्ट्री के टाइम पे देखें तो ट्रेड एंड कॉमर्स उस टाइम भी फ्लरिश कर रहा था। इसके अलावा एक स्क्रिप्ट यहाँ पे इंट्रोड्यूस हो जाती है इंडिया के अंदर जिसको बोलते हैं खरोष्टी स्क्रिप्ट, ठीक है। जैसे हिंदी लैंग्वेज है वैसे इनकी खरोष्टी आ जाएगी, हमारी देव देवनागरी लिपि वगैरह आ जाते हैं, उसी तरह से इनका खरोष्टी चलता है। उसके अलावा एक स्पेशल टाइप के कॉइन्स उस टाइम पे चले थे, that was the sigloi type of coins. Sigloi coins बोलते हैं इनको, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो सिगलोई कॉइन्स किसकी वजह से आए थे? तो पर्शियन जब इन्वेजन्स हुए थे इंडिया के अंदर तो उसकी वजह से आ जाते हैं sigloi coins, very important point. क्यों आया था? तो हमने देखा कि हमारे जो मगध वाले रीजन में स्ट्रेंथ हो रही थी, जबकि नॉर्थ वेस्ट जो था वो वीक हो रहा था। इसके अलावा एक और चीज़ हमें मिली, that is architecture. Architecture Ashoka बहुत सारे पिलर्स बनवाते हैं, आर्किटेक्ट्स बनाते हैं, तो वो कहाँ से इन्फ्लुएंस हुए थे कहीं ना कहीं, तो पर्शियन जो आर्किटेक्चर होता था उसी से हुए थे, ठीक है। So that's all about your first thing, that is the Persian attack. इसके अलावा एक और अटैक होता है, that is the Macedonian attack. Macedonian attack, Macedonian यानी कि अब एक यूरोपियन अटैक भी हमें मिल गया, वो आपके ग्रीक वाला एरिया आ जाएगा, यूरोपियन अटैक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अगेन हम ड्रॉ कर लेंगे अभी ये चीज़ें। एक तो पर्शियन अटैक हो गया यहाँ से, that was the Persian attack. एक मिलेगा मैसिडोनियन अटैक, काफ़ी दूरी से आएंगे अब ये। तो एक हिस्टोरियन मिले हमें जिनका आपको नाम पता होगा, हेरोडोटस उनको बोलते थे। एक हिस्टोरियन है, फादर ऑफ हिस्ट्री भी इनको बोल देते हैं। तो ये बताते हैं कि इंडिया के अंदर ना बड़ा सारा वेल्थ है। ये अपनी बुक हिस्टोरिया में बताते हैं कि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा वेल्थ है। और ये बुक पढ़ लेते हैं अलेक्जेंडर। किसने पढ़ ली? अलेक्जेंडर ने। और अलेक्जेंडर ने डिसाइड कर लिया कि अब जाऊंगा मैं इंडिया। ऑल्दो हीरोडोटस ना कभी इंडिया नहीं आए थे, पर अलेक्जेंडर मोटिवेट हो जाते हैं हेट्रोडोटस की बुक, हेट्रोडोटस लिख दिया है, हेरोडोटस की बुक से, that is Historia, उसको पढ़ते हैं अलेक्जेंडर। और अलेक्जेंडर ने डिसाइड कर लिया अच्छा इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा पैसा है, तो अगर बहुत ज़्यादा पैसा है तो मुझे इंडिया जाना चाहिए। इंडिया आ जाते हैं सबसे पहले यहाँ पे तक्षशिला वाला जो एरिया है ना, तक्षशिला, तक्षशिला में ये सबसे पहले आते हैं। तक्षशिला में उस टाइम पे रूल कर रहा था अम्भी। अम्भी को ये अटैक करते हैं। अम्भी ने क्या किया, सरेंडर कर दिया in front of the Alexander. तो यहाँ से ये पास ऑन चले चले जाते हैं आगे कि अम्भी ने तो सरेंडर ही कर दिया बिना लड़ाई के। तो आगे जाते हैं, आगे एक रिवर आती है हमारे पास, that is the river Jhelum. किसकी ट्रिब्यूटरी है? इंडस रिवर की है। यहाँ पे एक राजा हुआ करता था जिसका नाम है पोरस। तो पोरस और जब अलेक्जेंडर के बीच में लड़ाई होती है किस रिवर के बैंक पे, तो झेलम रिवर के बैंक पे, उस बैटल का नाम पड़ता है बैटल ऑफ हाइडस्पस। हाइडस्पस। उसके बाद बोला जाता है ब्यास रिवर को अलेक्जेंडर ने क्रॉस नहीं करा था। कुछ का मानना है कि ब्यास रिवर में इतना ज़्यादा फ्लो था कि उसकी आर्मी डर गई कि हम इसको क्रॉस नहीं कर पाएंगे। और कुछ मानते हैं कि जो आर्मी थी अलेक्जेंडर की वो, क्योंकि अलेक्जेंडर जो था ये चाहता था कि मैं वर्ल्ड को कॉन्कर करूं, तो इतना सारा एरिया ये कॉन्कर करने की ट्राई में इनकी जो आर्मी थी वो थक चुकी थी और थकने की वजह से वो चाहते थे कि हमें वापस चले जाना चाहिए। और कुछ बोलते हैं कि इधर का मौसम काफ़ी कूल होता है, काम होता है, ठंडा सा होता है, जबकि इंडिया का कंपैरेटिवली इनको हॉट लगा।
तो बहुत सारे रीजंस दिए जाते हैं। कुछ बोलते हैं कि धनानंद की जो आर्मी थी वो इतनी बड़ी थी कि इनको डर लग गया। तो यहाँ से एक चीज़ हमें पता लग गई कि जो अलेक्जेंडर आया था तो ये किसके कंटेम्प्रेरी आया था, तो धनानंद के, यानी कि नंदाज डायनेस्टी उस टाइम पे यहाँ पे फ्लरिश कर रही थी, ठीक है। तो ये सारे रीज़न दिए जाते हैं कि अलेक्जेंडर क्यों वापस हुआ। और जब अलेक्जेंडर वापस गया ना, तो जब अलेक्जेंडर वापस जाता है, रुको इसको डिफरेंट कलर से ड्रॉ कर लेते हैं, रेड से करते हैं। जब अलेक्जेंडर यहाँ से वापस हो जाता है, यहाँ से वापस होता है तो बोलते हैं कि इन्होंने पोरस का जो एरिया कॉन्कर करा था वो भी उनको वापस कर दिया, एंड जो अम्भी ने सरेंडर किया था उनका एरिया भी उनको वापस कर दिया था, ठीक है। तो ये अलेक्जेंडर की स्टोरी थी। और एक और ग्रीक हिस्टोरियन हुए हैं एक टाइम पे, ग्रीक हिस्टोरियन बोलते हैं कि जो इंडियंस थे बेशक उनकी आर्मी कम हुआ करती थी, पर उनकी जो स्किल्स थी, आर्मी की जो स्किल्स थी वो बहुत ज़्यादा एडवांस थी, बहुत ज़्यादा स्किल्ड थी, ठीक है। So that is the story of Macedonia. पर अब अगेन एक चीज़ हमें पता होनी चाहिए, जैसे सिग्लोई टाइप ऑफ कॉइन्स हमें किसके कल्चरल, किसके इन्फ्लुएंस की वजह से मिले थे, पर्शिया, ईरान वाले रीजन से। वैसे ही अगर ग्रीक की बात करें तो ग्रीक से हमें क्या क्या चीज़ें मिली, तो इंडीड कल्चरल कॉन्टैक्ट तो है हमारा, कल्चरल कॉन्टैक्ट। सेकंड हमें मिला ट्रेड, ठीक है, सेकंड आ जाता है ट्रेड। एंड थर्ड आ जाता है कि जो इंडियन सेटलमेंट्स हैं वो ग्रीक में आज भी देखने को मिलती हैं, तो ग्रीक सेटलमेंट्स देखने को मिली इंडिया के अंदर भी और वहाँ पे भी। उसके बाद एक नया एम्पायर यहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ, दैट इज़ सेल्यूसिड एम्पायर। उसके बाद इन्हीं से हमने सीखा अबाउट द मैट्रिमोनियल अलायंसेस। जब आप जीत ना पाओ ना किसी से तो उधर शादी कर लो, ठीक है, मैट्रिमोनियल अलायंसेस, ये कहीं ना कहीं यहाँ से इंस्पिरेशन मिल रही है, ठीक है। ऑल्दो बिम्बिसार ऑलरेडी मैट्रिमोनियल अलायंस कर चुके थे, पर वहाँ पे भी हम क्या देखते हैं उनका इन्फ्लुएंस यूरोप में काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड था, तो वो भी एक रीज़न बताया जाता है। और ट्रेड एंड कॉमर्स तो हमने देख लिया कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर रहा है। और दूसरी बात यहाँ से हमने क्या देखा कि इंडिया की एक प्रेज भी हुई, तारीफ़ भी हुई किस चीज़ को लेके कि इनकी जो आर्मी है दैट इज़ वेरी स्किल्ड, ठीक है। और किसके समकालीन आते हैं, किसके कंटेम्प्रेरी आते हैं, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो किसके आगे, नंदाज के, और नंदाज के टाइम पे कौन था, धनानंद था, ठीक है। तो एक आप आईमैक के बारे में पढ़ते हो, Indian Middle East coast corridors, ठीक है। यहाँ पे इंडिया का पोर्ट जोड़ा गया है directly with the Middle East, जो अरेबिक कंट्रीज आ जाती हैं, आपका यूएई आ जाता है, सऊदी अरेबिया आ जाता है, इसराइल आ जाता है, और फाइनली लास्ट में आपको ग्रीक मिल जाता है। तो आज भी हम ट्रेड जो है इस रूट से करते हैं, जस्ट बिकॉज आपको पता है इसराइल में क्या चल रहा है, वॉर चल रहा है ना इस टाइम पे, इसराइल और हमस वॉर, तो उस वजह से ये पॉज हो रखा है, यहाँ से कोई ट्रेडिंग नहीं हो रही। इसराइल का कौन सा पोर्ट है, तो हाइफा पोर्ट है, वो भी याद रखना, ठीक है। तो that is all about the Macedonian empire, ठीक है। तो मैंने बोला था आपको कि महाजनपद जब हम पढ़ेंगे तो उसी टाइम पे कुछ अटैक्स भी होंगे, फॉरेन अटैक्स, तो यही थे वो फॉरेन अटैक, एक पर्शियन था और दूसरा मैसेडोनियन था।
ठीक है जी, अब हम करेंगे study about the Mauryan empire, क्योंकि हमने क्या देखा था, मौर्यन एम्पायर कैसे एस्टेब्लिश हुआ था। तो नंदा डायनेस्टी हम पढ़ते हैं लास्टली, धनानंद उनमें हमने देखे थे। धनानंद को क्या हुआ था, धनानंद को कोई प्रॉब्लम चल रही थी कोर्ट में, जिसके लिए विष्णुगुप्त आए थे। विष्णुगुप्त का ही चाणक्य दूसरा नाम है, इन्हीं का विष्णुगुप्त भी नाम है। तो चाणक्य आते हैं, चाणक्य ने ट्राई किया कि मैं धनानंद को हेल्प करूं, पर धनानंद ने क्या दिया, इंसल्ट दी। किसको, विष्णुगुप्त को। और जब इंसल्ट करते हैं तो चाणक्य भी कसम खा लेते हैं कि जब तक मैं पूरे के पूरे धनानंद एम्पायर को ख़त्म नहीं कर देता तब तक मैं अपनी चोटी नहीं बांधूंगा। तो विष्णुगुप्त ने किसको ट्रेन किया, तो वो थे चंद्रगुप्त मौर्य। और जो चंद्रगुप्त मौर्य थे ये किल कर देते हैं किसको, धनानंद को। और जैसे इनको किल करते हैं तो नया एम्पायर एक स्टार्ट होता है जिसको बोलते हैं मौर्यन एम्पायर। मौर्यन एम्पायर में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि मैं यहाँ पे अगर किंग्स के बारे में थोड़ा सा आपको हिंट दे दूँ तो आपने सुने भी होंगे। सबसे पहले यहाँ पे आएंगे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त का लड़का आएगा बिंदुसार। अब ये बिंदुसार है, इसको बिंबिसार से कंपेयर मत करना, ठीक है, बिंदुसार। और बिंदुसार के बाद आएंगे अशोका, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोका ये तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किंग्स थे। बिंदुसार को बोला जाता है ये इतने ज़्यादा एमिनेंट किंग तो नहीं थे, बट इनके जो पापा थे वो भी स्ट्रॉन्ग किंग थे और इनका जो पुत्र था वो भी एक स्ट्रॉन्ग किंग था। तो अब स्टार्ट करते हैं विद चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हमें थोड़ी सी चीज़ें जाननी होंगी। चंद्रगुप्त मौर्य सबसे पहले तो चंद्रगुप्त मौर्य की अगर लीनिएज देखें, कौन सी कास्ट से बिलोंग करते थे, सो कॉल्ड कास्ट से बिलोंग करते थे, तो कुछ सोर्सेज में पता भी नहीं होता, कुछ बोल देते हैं कि शूद्र, वन सेकेंड, तो कुछ बोल देते हैं कि ये शूद्र थे, शूद्र, ठीक है। और इनके टीचर कौन थे, तो हमने देख लिया विष्णुगुप्त थे। विष्णुगुप्त ही कौन है, चाणक्य है। और चाणक्य क्या थे, कौटिल्य भी इन्हीं को बोलते हैं, नाम सारे एक जगह पे लिख देती हूँ। तो इन ये क्या थे, बाय कास्ट ये ब्राह्मण थे, ठीक है। तो टीचर कौन आ गया चंद्रगुप्त मौर्य का, दैट इज कौटिल्य। कहाँ पे हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पता चलता है कि कैसा उनका एम्पायर था और किस टाइम पीरियड में चलता है, तो 324 से लेके 187 BCE ये वाला टाइम पीरियड आएगा। अब यहाँ पे एक सोर्स मिलता है हमें जिसका नाम है मुद्र रक्षसा। एक बुक है मुद्र रक्षसा, किसने लिखी थी, विशाख दत्त ने लिखी थी। Vishakh Dutt, Mudra Rakshasa, that is written by Vishakh Dutt, very important book. तो यहाँ पे इनका मानना था कि जो मौर्यन एम्पायर पूरा एस्टेब्लिश हुआ ये लोअर कास्ट से थे, इनकी जो मदर थी वो एक ट्राइब से बिलोंग करती थी और वो ट्राइब कौन सी थी, वो थी मूरा ट्राइब, ठीक है। और उसके बाद चाणक्य की एक इंपॉर्टेंट बुक आती है जहाँ पे हमें पता चलता है, पहले तो बुक का नाम देख लो, अर्थशास्त्र उस बुक का नाम था, पर अर्थशास्त्र नाम देख के आपको लग सकता है कि ये इकोनॉमी की बुक थी, बट नो, ये पॉलिटी को ज़्यादा प्रेफरेंस देती थी, ठीक है, कि एक राजा को अपना एम्पायर कैसे एस्टेब्लिश करना चाहिए। तो ये सारी हमें कहाँ से मिलेगी? फ्रॉम द अर्थशास्त्र। होता क्या है, विष्णुगुप्त और चंद्रगुप्त मौर्य ने मिलकर ट्रैप किया था किसको? धनानंद को। तो यहाँ पे देख लो एक स्टोरी है छोटी सी, एक लड़की होती थी दुर्धरा। दुर्धरा किसकी लड़की थी? तो धनानंद की ही थी, डॉटर दुर्धरा। दुर्धरा को हनी ट्रैप करा गया था बेसिकली, ठीक है। तो दुर्धरा पसंद करती थी चंद्रगुप्त मौर्य को, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने पूरी की पूरी डिटेलिंग निकलवा ली थी धनानंद की आर्मी के रिलेटेड, जो भी उनके फर्दर प्लान्स हुआ करते थे, और उसी का फ़ायदा उठाया था चंद्रगुप्त मौर्य और विष्णुगुप्त ने, और फाइनली धनानंद को डिफीट कर दिया था। इसके अलावा चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हमें एक और इंफॉर्मेशन मिलती है फ्रॉम द सगौर एडिक्ट। ये सगौर एडिक्ट आपको उत्तर प्रदेश में मिल जाएगा, जहाँ पे है ये कॉपर का बना हुआ है एक तो, और दूसरी चीज़ हमें किसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। और ये बोला गया कि जो चंद्रगुप्त मौर्य थे, जब फेमीन फैला था इंडिया के अंदर, बहुत ज़्यादा भुखमरी फैली थी, तो इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की थी लोगों की, ठीक है। और एक और चीज़, इन्हीं के टाइम पीरियड पे एक लेक बनती है जो कि आपको आज गुजरात में मिलेगी, that is Sudarshan lake, Sudarshan lake, ठीक है। और इसके बारे में गुजरात में ये मिली थी कौन से रीजन में, तो जूनागढ़, जूनागढ़, ठीक है। तो गुजरात वाले एरिया में आ गई यहाँ पे। इसके बारे में भी याद रखना किसने बनवाई थी, तो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड पे बनी थी। ये दो चीज़ें हमें यहाँ पे पता होनी चाहिए। अब चंद्रगुप्त मौर्य की लड़ाइयाँ भी होती हैं, सबसे पहले किससे होती है, सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य की हो जाती है लड़ाई। सेल्यूकस निकेटर हार जाते हैं और फाइनली एक ट्रीटी इन दोनों के बीच में साइन होती है। ट्रीटी में क्या किया जाता है, जो सेल्यूकस निकेटर की डॉटर होती है उसकी शादी करवा दी जाती है चंद्रगुप्त मौर्य से, और डाउरी तो चलता ही था, डाउरी में उस टाइम पे एरिया ही दिया जाता था, तो तीन एरिया दे देते हैं। ये कौन कौन से, एक गंधार वाला एरिया दे देते हैं, हेरात वाला एरिया दे देते हैं और काबुल वाला एरिया। ये किसके अंडर थे पहले, सेल्यूकस निकेटर। जस्ट बिकॉज वो हार जाते हैं तो ट्रीटी में एक तो डॉटर की शादी करवा दी जाती है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, और साथ में कुछ एरियाज दे दिए जाते हैं चंद्रगुप्त मौर्य को। अब ये जो गंधार है ना, ग्रीक सोर्सेज में गंधार को बोला जाता है एराकोसिया। एराकोसिया किसको बोला गया है, गंधार को बोला गया है। हेरात को बोला गया है एरिया, एंड काबुल को बोला गया है पेरीपेंसिडे, पेरीपेंसिडे ये किसको बोला गया है, काबुल वाले एरिया को बोला गया है, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे आपको मैंने शूद्र बताया था, ठीक है, ये तो हो गया अपना। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सोर्स हमें और बुक से मिलता है, दैट इज़ इंडिका। इंडिका किसने लिखी थी, तो मेगस्थनी ने लिखी थी, मेगस्थनी।
ये गवर्नर ही हुआ करता था सेल्यूकस निकेटर का। तो बहुत ज़्यादा डिटेल्स हमें मेगस्थनी की इंडिका बुक से भी मिल जाती हैं। उसके अलावा एक टाइटल दे दिया जाता है किसको, चंद्रगुप्त मौर्य को, और वो टाइटल था सैंड्रोकोटस। सैंड्रोकोटस ये टाइटल भी हमें कौन सी बुक से मिलता है, तो फ्रॉम द बुक इंडिका। और इंडिका किसने लिखी है, मेगस्थनीज ने लिखी है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट बुक मेगस्थनीज। अब क्या होता है कि बाय द टाइम चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने बहुत ज़्यादा एक्सपांशन करे, अखंड भारत जिसको बोलते हैं ना, वो हमें कहाँ से मिला था, फ्रॉम द चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड से। इसके अलावा यहाँ पे एक तो कंट्रोवर्सी रही कि ये शूद्र थे, ब्राह्मण थे, क्या थे, बट अगर बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर आप देखोगे ना, बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर, तो वो इनको बोलते हैं कि ये क्षत्रिय ही थे। क्यों बोलते हैं क्षत्रिय? क्योंकि जो आपका वर्ण सिस्टम चल रहा था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, उसमें क्या बोला जाता था कि according to your occupation it would be decided कि आप ब्राह्मण होंगे, क्षत्रिय होंगे, वैश्य होंगे या शूद्र होंगे, ठीक है। ये तो caste system by the time बना था, बट स्टार्टिंग में क्या चीज़ थी कि डिसाइड किया जाएगा आपके कर्मों के हिसाब से। तो बुद्धिस्ट और जैन सोर्सेज में आप देखोगे इनको क्या टाइटल दिया गया है, तो क्षत्रिय का टाइटल दिया गया है। ग्रीक सोर्सेज में इनको क्या बोला गया, सेंड्रोकोटस बोला गया है। इन्होंने बंगाल वाला एरिया भी कैप्चर किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, बंगाल वाला एरिया भी कैप्चर कर लिया। और ये कहाँ से हमें मिला, तो एक इंस्क्रिप्शन मिलता है जिसको बोलते हैं महास्थन इंस्क्रिप्शन। महास्थन इंस्क्रिप्शन, यहाँ से हमें क्या डिटेलिंग मिलती है कि इन्होंने बंगाल को भी कॉन्कर कर लिया था। तो महास्थान इंस्क्रिप्शन से हमें क्या चीज़ पता चली कि बंगाल को भी किसने कॉन्कर किया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। और बाय द टाइम क्या हुआ, अब देखो एज तो एक टाइम पे बढ़नी ही होती है, तो जब एज बढ़ती चलती है तो चंद्रगुप्त मौर्य क्या करते हैं, उन्होंने डिसाइड कर लिया कि अब रिटायरमेंट ले लेता हूँ। और जब रिटायरमेंट ली तो ये चले गए थे कर्नाटका के रीजन में, ठीक है। और ये महास्थानगढ़ जो इंस्क्रिप्शन है ये आज के बांग्ला बांग्लादेश वाले एरिया में आ गया। उस टाइम पे तो बांग्लादेश नहीं था, आज के लोकेशन के हिसाब से देखें तो बांग्लादेश में आपको मिल जाएगा। अब देखो उम्र बीत गई, चंद्रगुप्त मौर्य भी बुढ़े हो गए, तो अब इन्होंने कहाँ पे स्विच कर लिया, कर्नाटका में स्विच कर लिया। कर्नाटका में इन्होंने क्या किया, तो कर्नाटका में जब ये जाते हैं तो कर्नाटका में एक जगह है श्रवण वेला गोला। श्रवण वेला गोला में ये चले जाते हैं। श्रवण वेला गोला में ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ करते हैं, दैट इज़ सलेखना। सलेखना अभी हम किस में पढ़ेंगे, Jainism में पढ़ेंगे। सलेखना में क्या किया जाता है, फास्ट किया जाता है जब तक डेथ ना हो जाए, फास्ट अंटिल डेथ। तो आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल रहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा रिलीजन अडॉप्ट कर लिया था बाद में, तो Jainism को अडॉप्ट कर लिया था, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बारे में ध्यान रखना, ठीक है। श्रवण वेलागोला कौन से टाइम पीरियड में गए थे, तो 298 बीसी के आसपास चले गए थे, तो दैट इज़ इम्पॉर्टेंट, इसके बारे में ध्यान रखिएगा।
अब जो नेक्स्ट किंग आएंगे वो इन्हीं के पुत्र आएंगे जिसका नाम है बिंदुसार। बिंदुसारा, बिंदुसारा ने कुछ खास काम नहीं किए, ऑल्दो जैन लिटरेचर में हम देखते हैं कि इनको टाइटल्स दिए गए थे बिंदुसार को। तो जैन लिटरेचर के अकॉर्डिंग अगर देखें तो एक टाइटल इनको दिया गया था सिम्हा सेना। सिम्हा सेना, तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिम्हा सेना टाइटल किसको दिया गया था, तो it was given to Bindusara. इसके अलावा एक और टाइटल इनको मिला था, that is Amitra Ghat. Amitra Ghat जो है इसका मतलब होता है स्लेयर ऑफ एनिमीज। कुछ ग्रीक सोर्सेज में अगर देखें तो ग्रीक सोर्सेज में भी इनको टाइटल दिए गए हैं, जैसे कि हैमिक्रेटस। टाइटल्स बड़े सारे मिले थे बिंदुसार के, ऑल दो कॉन्ट्रीब्यूशन इतनी ज़्यादा नहीं मिलती। प्लीनी, प्लीनी भी एक राइटर हुआ करते थे उस टाइम के, उनका मानना था कि जो बिंदुसार थे इनको एम्बेसी आई थी। एम्बेसी कहाँ से आई थी? फ्रॉम इजिप्ट। तो यहाँ से पता चलता है कि इनके इंटरनेशनल रिलेशन भी अच्छे थे, तो इजिप्ट से इनको क्या मिली थी? एम्बेसी मिली थी। प्लीनी की बुक कौन सी थी? तो नेचुरलिस्ट हिस्टोरिया, नेचुरलिस्ट हिस्टोरिया, ठीक है। और ये बोला जाता है बिंदुसार के सौ पुत्र थे, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट पत्नियां होती थी इनकी, तो उस वजह से इतने सारे पुत्र आ गए। और ये बोल दिया जाता है, क्योंकि ये बोला जाता है कि जो अशोका था, अशोका ने अपने अट्ठानवे भाइयों को मार दिया था, अट्ठानवे ब्रदर्स को किल कर दिया था और गद्दी पे बैठ गए थे। क्योंकि क्या होता है, जो पुत्र होते हैं ना इनके, तो वो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में एज अ गवर्नर रूल किया करते थे उस टाइम पे, तो गद्दी पे तो एक ही आएगा according to rules and regulation. तो ये बोला जाता है कि जो बिंदुसार थे उनके सौ पुत्र थे, जिनमें से जो अट्ठानवे थे उनको किल कर दिया था किसने? अशोका ने किल कर दिया था, ठीक है। ये कुछ स्टोरीज आपको मिलेंगी। और इसके अलावा एम्बेसी के बारे में भी नोट कर ही लो, करना है अगर तो। दो एम्बेसीज आई थी इनको, एक तो हमने देखी कहाँ से, इजिप्ट से आई थी। इजिप्ट से किसने भेजी थी? तो किंग हुआ करते थे वहाँ पे फिलाडेल्स, और कौन आया था? डायो डाइनियस आया था। डायोडाइनियस कहाँ से आया था? इजिप्ट से आया था। इसी तरह से सीरिया से अगर देखें तो यहाँ से आया था डायमेकस, ठीक है। ये दोनों कहाँ से आए थे? फ्रॉम द फॉरेन कंट्रीज। तो यहाँ से हमें इंटरनेशनल रिलेशन इनके पता चल जाते हैं। ओके, उसके अलावा दो अपराइजिंग्स हो रही थी उस टाइम पे इंडिया के अंदर। साउथ वाले पार्ट में तो कुछ नहीं चल रहा अभी फ़िलहाल, बट वी विल नोटिस, यहाँ पे आ जाओ मैप के ऊपर, तो यहाँ तो आ गया मगध वाला एरिया जो कि फ्लरिश कर ही रहा था according to its strategic location. यहाँ पे अशोका थे, इस रीजन में आपको अशोका मिल जाएंगे। और ऊपर की तरफ इन्हीं का एक कज़न था, कज़न बोल लो या ब्रदर बोल लो, सुशीमा, सुशीमल की यहाँ पे अपराइजिंग हो रही थी।
इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, विनर अशोका ही निकल के आते हैं और उसी टाइम अशोका जाते हैं श्रीनगर वाले एरिया में यहाँ पे और श्रीनगर एस्टेब्लिश कर देते हैं। तो जो श्रीनगर सिटी एस्टेब्लिश हुई है वो किसने करवाई थी? अशोका ने करवाई थी। इसकी इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलती है? तो एक राइटर हुआ करते थे कलहन। कलहन की बुक है एक बहुत इंपॉर्टेंट, ट्वेल्थ सेंचुरी में लिखी गई थी, राज तरंगिनी। तो ट्वेल्थ सेंचुरी में जाके इसको ऑल्दो लिखा गया, बट ये किसके बारे में बताते हैं कि श्रीनगर कैसे एस्टेब्लिश हुआ था। तो किसने करवाया था? अशोका ने करवाया था। ठीक है, ये चीज़ें चल रही थी। तो दो अपराइजिंग्स हो रही थी, अशोका और सुशीमल। उसके बाद ये दोनों शिफ्ट कर जाते हैं टुवर्ड तक्षशिला। यहाँ पे भी इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट होता है, सुशीमल भी और अशोका भी। उसके अलावा ये दो अपराइजिंग चल रही थी जब बिंदुसार रूल कर रहे थे। ठीक है, बिंदुसार को इतने सारे टाइटल्स मिले, जैन से सीमा सेना, अमित्र घाट मिला था, ग्रीक सोर्सेज में हैमीक्रेटस मिला, प्लिनी ने बताया कि एम्बेसी इनको रिसीव हुई थी। इसके अलावा एक मद्रसार, मद्रसार, मद्रसार टाइटल भी किसको मिला था? बिंदुसार को ही मिला था। कहाँ से पता चलता है? तो पुराणा से पता चलता है। और जैसे इनकी भी उम्र बीती तो उम्र बीतने के बाद इन्होंने कौन सा सेक्ट अडॉप्ट कर लिया था? तो आजीविका सेक्ट को अडॉप्ट कर लिया था। आजीविका सेक्ट की फिलॉसफी होती है कि सब कुछ प्री डेस्टिन्ड है, तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके बाद इनके पुत्र जो कि हैं अशोका द ग्रेट, नाम से आप उनको जानते हैं, तो अशोका रूलिंग में आ जाते हैं। एक हिस्टोरियन है श्रीमती रोमिला थापड़। तो श्रीमती रोमिला थापड़ ने क्या किया है, अशोका की लाइफ को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। श्रीमती रोमिला थापड़, तो अशोका की लाइफ को तीन हिस्सों में डिवाइड करा। एक बोला काम अशोक, एक को बोला छंद अशोक और एक को बोल दिया धाम अशोक। ठीक है, काम अशोक को क्या बोला जाता है कि ये प्लेजर में रहता था, यानी कि सेक्सुअल प्लेजर्स, ठीक है, आरामदायक ज़िंदगी, तो वो किस में आ जाती है? काम अशोक में आ जाती है। वहीं पे छंद अशोक में क्या आता है, जब इन्होंने वॉर्स लड़ी, जैसे कलिंगा वॉर, उड़ीसा वाले रीजन में हुई थी ना कलिंगा वॉर, इतनी ज़्यादा हत्या इन्होंने उस रीजन में करी, बहुत सारी औरतों को मारा, बच्चों को मारा, और एक बच्चा ना इनके आगे आगे भाग रहा था उस टाइम और ये पीछे दौड़े हुए हैं, वो बच्चा इतना ज़्यादा डरा हुआ था कि उसको देख के इनका हृदय परिवर्तन हो जाता है। और जैसे इनका हृदय परिवर्तन होता है तो ये बन जाते हैं धम्म अशोक। धम्म अशोक का मतलब है इन्होंने बुद्धिज़्म को अडॉप्ट कर लिया था। बुद्धिज़्म की भी कौन सी शाखा, तो महायान वाली शाखा को अडॉप्ट किया था। उसके बाद इनका हृदय परिवर्तन हो जाता है और इनका फोकस होता है पीस के ऊपर, नॉन वायलेंस के ऊपर, यानी कि इन्होंने अब अपनी तलवार बिल्कुल ही यूज़ करना बंद कर दी, नॉन वायलेंस का इन्होंने रास्ता छोड़ दिया था। दैट इज़ द ओवरव्यू जो श्रीमती रोमिला थापड़ ने दिया है रिगार्डिंग द अशोका की लाइफ। उसके अलावा बर्थ की अगर बात करें तो बर्थ इनका होता है थ्री ज़ीरो बी सी ई में, जो कि कोई नहीं आपसे पूछेगा। एंड किंग, किंग बने थे ये 293 बीसी में, 293 BCE, 293 नहीं सॉरी 269, 269 BCE, 269 BCE में ये किंग बने थे। और 261 BCE में इन्होंने क्या किया था, कलिंगा वॉर किया था। तो ये देखो कलिंगा वॉर करते हैं 261 BCE में। और इसके अलावा कितने साल हो चुके हैं बीच में, 8 साल हो चुके हैं ना, तो 8 साल तक इन्होंने खूब सारे युद्ध करे, उसके बाद इनका हृदय परिवर्तन हुआ था, ठीक है, क्योंकि कलिंगा वॉर में ये बहुत सारे लोगों को मार देते हैं। एक एडिक्ट मिलता है हमें, दैट इज़ हाथी गुम्फा, हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन भी बोल सकते हो उसको आप, इंस्क्रिप्शन ही बोलो बेटर है। हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन किसने लिखा था ये, ये इंपॉर्टेंट है पहले तो। तो it was written by Kharavela. Kharavela ने कौन सा इंस्क्रिप्शन लिखा, हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन। इसके ऊपर हमें किसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, तो रिगार्डिंग द कलिंगा वॉर। किसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली, तो कलिंगा वॉर के बारे में, ठीक है। तो नंदराज करके एक किंग हुआ करते थे उड़ीसा वाले एरिया में, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिली, फ्रॉम द हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन। इसके अलावा कलिंगा वॉर के ही हमें एक और इन्फॉर्मेशन मिलती है फ्रॉम डिफरेंट सोर्स, जबकि हमें पता है कि अशोका के 14 मेजर पिलर्स हुआ करते थे, जिसमें से जो थर्टींथ पिलर था उसके ऊपर हमें मिलता है रिगार्डिंग द कलिंगा वॉर, ठीक है, और कैसे उन्होंने बाद में बुद्धिज़्म को अडॉप्ट कर लिया था। और जब बुद्धिज़्म को ये अडॉप्ट करते हैं तो उसके बारे में भी थोड़ी सी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। जब इन्होंने बुद्धिज़्म को अडॉप्ट करा तो इनका एक नेफ्यू था जिसका नाम था निग्रोध। निग्रोध को इन्होंने देखा कि ये कितने शांति से रहता है, तो इंस्पिरेशन किससे मिली, नेफ्यू से मिली। और एजुकेशन किसने दी थी इनको, तो इनका जो टीचर था वो कौन बना, वो बने थे उपगुप्त। उपगुप्त इंस्पिरेशन मिला निग्रोध से जो कि इनके नेफ्यू थे, और पढ़ाई किससे करी, तो उपगुप्त से करी थी, ठीक है। वैसे तो इनकी बहुत सारी पत्नियां हुआ करती थी, एज यू नो, बेसिकली जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो 5 पत्नियों की मिलती है कि अराउंड 5 पत्नियां थी अशोका की। उनमें से इनकी एक फेवरेट हुआ करती थी जिसका नाम था कारुवाकी। कारुवाकी पे इन्होंने एक एडिक्ट भी बनवाया था जिसको क्वींस एडिक्ट भी बोलते हैं, क्वींस एडिक्ट। कहाँ पे है ये, तो कौसंबी में मिलेगा, तो कौसंबी पिलर, कौसंबी एडिक्ट भी इसको बोल देते हैं, कौसंबी, ठीक है। इसमें बताया जाता है कि कौरवाकी जो थी वो हमेशा अशोका को समझाया करती थी कि इतनी ज़्यादा फाइट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब अच्छी राह दिखाती थी कौरवाकी। एक तो फाइट करने की ज़रूरत नहीं है और दूसरा बोलती थी कि डोनेशन किया करो, क्योंकि कौरवाकी खुद भी बहुत ज़्यादा डोनेशन किया करती थी पुअर लोगों को। तो ये कौन समझाता है इनको, तो जो इनकी एक फेवरेट वाइफ थी दैट इज़ कौरवाकी। इन्हीं से इनको एक पुत्र और पुत्री होते हैं जिनका नाम था महेंद्र और लड़की का नाम था संघा मित्र, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, यहाँ पे श्रीलंका था तो महेंद्र और संघमित्र दोनों को कहाँ भेज देते हैं, श्रीलंका भेज देते हैं। जाओ कि वहाँ पे क्या करना है आपने, बुद्धिज़्म को स्प्रेड करवाना है। तो बुद्धिज़्म स्प्रेड करने के लिए इन्होंने अपने पुत्र और पुत्री को भेजा था, दैट इज़ महेंद्र और संघमित्र, ठीक है। इस तरह से इन्होंने बुद्धिज़्म को स्प्रेड करवाया इवन इन द श्रीलंका, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसके बारे में भी याद रखिएगा। ओके, अब इसके बाद क्या होता है कि इनका एक ग्रैंडसन आता है बाद में, ठीक है, यानी कि पौत्र आ जाता है जिसका नाम होता था दशरथ। दशरथा के साथ ये मिल के बहुत सारे स्तूप बनवाते हैं बुद्धिज़्म से रिलेटेड। अराउंड 84,000 के आसपास स्तूप्स जो थे इन्होंने बनवा दिए थे, ठीक है। और जो सबसे बड़ा मिलेगा वो कौन सा मिलता है, सांची स्तूप मिलता है, मध्य प्रदेश वाला, ठीक है। और जब टेंथ ईयर चल रहा था इनके रूल का, एट्थ ईयर में क्या किया इन्होंने, कलिंगा वॉर करी। एट्थ ईयर में इन्होंने क्या किया था, कलिंगा वॉर करी। टेंथ ईयर में क्या किया इन्होंने, तो गया जाते हैं ये, गया जहाँ पे बुद्धा जी को एनलाइटनमेंट हुआ था। टेंथ ईयर के बाद ट्वेंटियथ ईयर में ये क्या करते हैं, लुम्बिनी जाते हैं, लुम्बिनी नेपाल वाले एरिया में जहाँ पे बुद्धा जी का बर्थ हुआ था। और वहाँ पे ना पिलग्रिमेज टैक्स लगता था, जो ये यात्री आते थे धर्म यात्रा करने के लिए तो उनके ऊपर टैक्स लगा करता था। तो जब ये लुम्बिनी जाते हैं in the twentieth year of their reign, तो वहाँ पे जो टैक्स लग रहा था लोगों के ऊपर उसको रिड्यूस कर देते हैं, बहुत रिड्यूस कर देते हैं, मतलब पेएबल था जो कि। उसके बाद हम देखते हैं बराबर हिल्स आती हैं, बराबर हिल्स। अभी हमने देखा इनके फादर कौन थे, बिंदुसार थे ना, तो बिंदुसार आजीविका सेक्ट को फॉलो किया करते थे। तो बराबर हिल्स में चार हिल्स आती हैं बेसिकली। कौन कौन सी आती हैं, एक आती है आपकी सुदामा हिल, दूसरी आती है करण चौपर, उसके बाद आती है लोमस ऋषि, एंड फोर्थ आती है विश्वकर्मा। विश्वकर्मा ये सारी किसकी हैं, बराबर हिल्स की हैं। सुदामा हिल्स, करण चौपर, लोमस ऋषि और विश्वकर्मा, ये सारी किसको दे दी जाती हैं, टू आजीविका सेक्ट। ऐसे मॉन्क्स एंड नन जो आजीविका सेक्ट को फॉलो किया करते थे उनको ये दे दी जाती हैं दान में। यू कैन सी ये कहाँ पे मिलेगी आपको, तो ये सुल्तानपुर है जो आपके बिहार में, एट सुल्तानपुर ऑफ बिहार, ये सारी चली जाती हैं डोनेशन में, ठीक है जी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके बारे में भी याद रखिएगा। अशोका क्या करवाते हैं, third Buddhist council, third Buddhist council पहली किसने करवाई थी, पहली करवाई थी अजातशत्रु ने। कहाँ पे करवाई थी, राजगीर में करवाई थी। और कौन उसके प्रिसाइडर थे, तो महाकश्यपा थे। उसी तरह से सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी कालाशोका ने। कहाँ पे करवाई थी, वैशाली में करवाई थी। कौन उसके प्रिसाइडर थे, तो साबा कामीर थे। अभी थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कौन करवा रहा है, अशोका करवा रहे हैं। और कहाँ पे करवाएंगे, तो पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र। ये देखो बिहार का कुछ ऐसे दिखता है ना मैप, तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे पहली आती है राजगीर, दूसरी आती है वैशाली, तीसरी आ जाती है पाटलिपुत्र, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। चौथी कश्मीर में जाके होगी अभी, अभी हम तीसरी तक ही सीमित रहेंगे, पाटलिपुत्र में थे। और यहाँ पे कौन प्रिसाइड कर रहा था, तो मोगली पुत्र तीसा, मोगली पुत्र Tissa was presiding this third Buddhist council, ठीक है। बहुत सारी करेंसीज आपको इनके टाइम पे मिलेगी, जैसे कि एक मिल जाती है गोल्ड करेंसी, गोल्ड करेंसी को स्वर्ण भी कहा जाता है, सिल्वर करेंसी मिल जाती है, सिल्वर को कर्षपण बोल दिया जाएगा। फोर्थ मिल जाएगी कॉपर की, कॉपर को बोल देते हैं काकनी, काकनी, ठीक है। और बहुत सारे एडिक्ट्स भी इन्होंने बनवाए, जिनमें से आपको डिफरेंट काइंड की लिपिज़ यूज़ होती हुई दिखेंगी, जैसे हमारी देवनागरी लिपि है ना, तो जो इंस्क्रिप्शन थे, अब देखो जो इंस्क्रिप्शंस का आइडिया था वो कहाँ से आया था, पर्शियन, पर्शियन इन्फ्लुएंस से बोला जाता है कि जो इंस्क्रिप्शन का आइडिया है वो कहीं ना कहीं पर्शियन इन्फ्लुएंस की वजह से है। जब साइप्रस, डेरियस, जीजी याद है ना, उनके बारे में हमने पढ़ा, तो पर्शियन इन्फ्लुएंस दिया था उन्होंने, और वहीं से हम इंस्क्रिप्शन हो गया, ओवरऑल आर्किटेक्चर बोल देते हैं, तो वो सारा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। लिपिज़ बहुत सारी यूज़ हुई थी, स्पेशली चार तरह की लिपिज़ यूज़ करी इन्होंने। सबसे ज़्यादा जो इंडिया में यूज़ हुई वो एक थी ब्रह्मी और दूसरी थी खरोष्टी, इन सब का तो सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ। और बाकी जो पाकिस्तान आ गया, आपके अफ़गानिस्तान वाले एरिया में आप देखोगे तो वहाँ पे कौन सी लिपिज़ यूज़ हुई, एक अरमाई थी और एक ग्रीक थी। इंडिया में भी यूज़ हुई पर बहुत कम यूज़ हुई, सबसे ज़्यादा कौन सी हुई तो आपकी ब्रह्मी और खरोष्टी, ठीक है। तो ये लिपि का इन्फ्लुएंस कब पड़ा था हमें, जब डेरियस आया था। डेरियस के बारे में हमें बेहुस्तान इंस्क्रिप्शन पे मिलता है कि उन्होंने बहुत सारी कैंपेन्स करी थी इंडिया के अंदर, ठीक है। तो ये सारी याद रखना इंपॉर्टेंट हो जाती है। जेम्स प्रिंसेप, अब देखो ये जो इंस्क्रिप्शन थी ये पढ़े कि किसने थे, तो एक पैंथलेना होता था, पैंथलेना करके एक हिस्टोरियन था, पैंथलेना ने तो एडिक्ट्स को फाउंड किया था, पर जो एक्चुअल में रीड कर पाए थे वो थे जेम्स प्रिंसेप। जेम्स प्रिंसेप ने रीडिंग करी थी इंस्क्रिप्शंस की, डिसाइफर किया था कि उनके ऊपर लिखा क्या है, ठीक है। और अशोका को एक टाइटल दिया गया था, दैट वाज देवनम प्रिय दर्शी, देवनम प्रिय दर्शी, तो it was the title of Ashoka, ठीक है। उसके अलावा मैक्सिमम एडिक्ट्स के ऊपर आप देखोगे कि देवनम प्रिय ही उन्होंने यूज़ करा था, यानी कि देवों के प्रिय, ठीक है, उसको बोल देते हैं देवनम प्रिय। बट कुछ ऐसे स्पेशल एडिक्ट हैं, ऐसे अभिलेख हैं, जैसे कि गुर्जार वाला, गुर्जार, और दूसरा आता है मस्की, तो ये जो दो एडिक्ट्स हैं इनके ऊपर अशोका लिखा हुआ है, अशोका। ये गुर्जर आपको मिल जाएगा मध्य प्रदेश में और जो मस्की है ये आपको मिलेगा कर्नाटका में। तो यहाँ पे इन्होंने अशोका वर्ड भी यूज़ किया है, ठीक है, इंस्टेड ऑफ, uh, देवनम पिया बाकी जगह पे इन्होंने अशोका भी यूज़ किया है, जैसे कि गुर्जर जो कि आपको मध्य प्रदेश में मिलेगा एंड मस्की एडिक्ट जो कि आपको कर्नाटका में मिल जाएगा। इसके अलावा दो और हैं, uh, वो हैं आपके नेटूर एंड उदय गुलेर। उदय गुलेर ये कहाँ पे मिलेंगे? ये मिलेंगे आपको आंध्र प्रदेश में। तो इन दोनों पे भी हम देखते हैं कि, अ, अशोक का टाइटल दिया गया है। बाकी जितने भी एडिक्ट्स मिलेंगे उन सभी पे देवनम पिय एडिक्ट, देवनम पियम टाइटल इन्होंने यूज़ किया है, ठीक है। अब एक और एडिक्ट है जिसका नाम है भावरू। स्पेलिंग्स हो सकता है गलत हो जाएं बट अभी आपको सिर्फ याद करना है तो इतना ज़्यादा फोकस मत करना। भावरू एडिक्ट, भावरू एडिक्ट मिलेगा आपको राजस्थान में। तो राजस्थान में इसके ऊपर हमें तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई मिलती हैं। हमने पढ़ा था त्रिरत्न ऑफ बुद्धिज़्म, अभी पढ़ा नहीं है, आ जाएगा बट कोई बात नहीं। त्रिरत्न क्या थे? एक थे धम्मा, संघा, एक मिस हो रहा है। तीन रत्न हुआ करते थे बुद्धिज़्म के, धम्मा, संघा, अरे ये फॉरगेट ही हो गया एकदम से, पता नहीं क्या। अच्छा पहले तो बुद्धा ही थे ना <laughs> हो जाता है कभी कभी, इट्स बुद्धा धम्मा संघा। तो ये त्रिरत्न किसके होते थे? ये थे आपके बुद्धा जी के। आपको याद होगा एक अंडा देखा था हमने, अंडे के ऊपर छतरी लगी होती थी, उसके ऊपर तीन प्लेट्स लगी होती थी। पहली रिप्रेजेंट करती है बुद्धा को, सेकंड धम्मा को और तीसरी संघा को। और ये फ्लो ऑफ एनर्जी भी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, याद हो अगर। यहाँ पे हर्मिका भी लगी हुई थी एक, वो भी याद रखना, ठीक है। ये चलो हमने पढ़ लिया ऑलरेडी, बट याद रखना भाबरू एडिक्ट के ऊपर हमें किसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली थी, तो अबाउट द त्रिरत्न। और ये भी लिखा गया था कि मेरे चौदह एडिक्ट हैं टोटल, चौदह मेजर पिलर्स हैं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन हमें भावरू एडिक्ट से मिलती है which is located in Rajasthan. अब शॉर्ट में देखेंगे बिल्कुल कि फर्स्ट मेजर एडिक्ट के ऊपर इन्होंने क्या लिखवाया था। फर्स्ट मेजर एडिक्ट के ऊपर ये बात करते हैं about non violence. Non violence के साथ बोलते हैं कि हमें एनिमल किलिंग्स को प्रोहिबिट करना है, prohibit animal killings, that is the first edict. Second major edict पे इन्होंने बताया है कि there should be a hospital for animals as well. Hospital होना चाहिए किसके लिए? एनिमल्स के लिए भी। ह्यूमन पे नहीं फोकस करा, भी एनिमल्स के ऊपर फोकस किया कि क्लिनिक होना चाहिए एक प्रॉपर एनिमल्स के लिए। उसके अलावा ये साउथ एरिया में कुछ किंगडम्स इमर्ज कर रहे थे, वो थे चेरा और पांड्य। चेरास के लिए इन्होंने स्पेशली चोलास के बारे में इन्होंने मेंशन ही किया था, देखो ये खास बात है, ये भी याद रखना। यहाँ पे चेरा थे, यहाँ पे पांड्यास थे। चेरास के लिए वर्ड यूज़ किया है केरला पुत्र, केरला पुत्र, ठीक है। तो चेरा और पांड्यास के बारे में इन्होंने मेंशन किया है। चोलास भी यहाँ पे इमर्ज कर रहे थे उस टाइम पे, पर चोलास के बारे में मेंशन नहीं किया है, not mentioned in second edict, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैसे ही थर्ड मेजर एडिक्ट पे देखें तो बात करते हैं तीन चीज़ों के बारे में। एक थे राजू का, इन्होंने ना डिफरेंट ऑफिशियल अपॉइंट करे थे जो कि बुद्धिज़्म को स्प्रेड करते थे। तो जैसे एक थे राजू का, एक थे युक्तास और तीसरे थे प्रदेशिकास। प्रदेशिकास ये थर्ड एडिक्ट में मेंशन करे थे। फोर्थ एडिक्ट में ये मेंशन करते हैं भेरी घोष के बारे में। भेरी, भेरी घोष जो होता था ये वॉर ड्रम था। युद्ध से पहले और युद्ध के बाद में एक ड्रम बजाया जाता था ना, तो उसको बोलते थे भेरी घोष। भेरी घोष को इन्होंने रिप्लेस कर दिया था धम्मा घोषा से। धम्मा घोषा क्योंकि अब ये धम्म का प्रचार कर रहे थे, दैट्स वाई। फिर आते हैं फिफ्थ एडिक्ट के ऊपर, जिसमें ये धम्मा मात्रास के बारे में बात करते थे। धम्मा मात्रास जो कि इंस्ट्रक्शन दिया करते थे लोगों को कि वो धम्मा को कैसे फॉलो करेंगे और अगर यात्रा के ऊपर जा रहे हैं तो कैसे धम्मा का रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करते रहेंगे। सिक्स्थ एडिक्ट में ये बताते हैं कि सोसाइटी के सेक के लिए अगर कोई चीज़ है, कोई बात है जो सोसाइटी के हित में है, तो for the sake of society you can come directly to Ashoka. Ashoka के पास आप डायरेक्टली जा सकते हो। सेवेंथ एडिक्ट, सेवेंथ एडिक्ट में ये टॉलरेंस पे बात करते हैं कि सारे के सारे धर्म इक्वल हैं, टॉलरेंस, इक्वालिटी, सारे के सारे धर्म, सभी धर्मों को इज्जत मिलनी चाहिए। तो ये सेवेंथ एडिक्ट पे इन्होंने बात करी है। एट्थ एडिक्ट में ये बात करते हैं अबाउट द धम्मा यात्रास। धम्मा यात्रास जैसे तीर्थ यात्रा होती है ना, तो बुद्धिज़्म के उस कॉन्टेक्स्ट में आ जाती है धम्मा यात्रा। तो धम्मा यात्रा को स्टार्ट कर दिया था इन्होंने, ये मेंशन कर दिया जाता है एट्थ एडिक्ट में। नाइन्थ एडिक्ट में ये बात करते हैं कि जितने भी छोटे छोटे फेस्टिवल हैं उनको बैन कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए। जितने भी छोटे फेस्टिवल हैं सारे बैन कर दिए जाएं, बैन ऑन स्मॉल फेस्टिवल। वैसे ही एक टेंथ एडिक्ट आता है जिसमें इंपॉर्टेंस ऑफ धम्मा पे फोकस किया गया है, इंपॉर्टेंस ऑफ धम्मा की, धम्मा क्यों इंपॉर्टेंट है हमारी ज़िंदगी में। इलेवेंथ एडिक्ट की बात करें तो इलेवेंथ एडिक्ट में बोला है कि उस टाइम पे ना जब बुद्धिज़्म फ्लरिश कर रहा था तो कहीं ना कहीं ब्राह्मण्स के साथ अब एट्रॉसिटी हो रही थी। तो बोला था कि ब्राह्मण्स को नॉट टू ट्रीट बैडली, गंदे तरीके से उनको ट्रीट ना किया जाए। तो यहाँ से पता चलता है ये टॉलरेंट थे। तो सेवेंथ एडिक्ट में अभी हमने क्या देखा, टॉलरेंट थे, इक्वालिटी में बिलीव करते थे। ट्वेल्थ एडिक्ट में ये बात करते हैं महामात्रास की। महामात्रास जो थी ये फीमेल्स हुआ करती थी इस ग्रुप के अंदर, फीमेल ऑफिशियल्स हुआ करती थी जो धम्मा के बारे में प्रचार करती थी। थर्टींथ एडिक्ट में ये मेंशन करते हैं अबाउट द कलिंगा वॉर, ये हम देख चुके हैं ऑलरेडी, कलिंगा वॉर के बारे में मेंशन करा है इन थर्टींथ एडिक्ट। फोर्टींथ एडिक्ट में ये मैसेज देते हैं कि जो भी मैंने अपनी ज़िंदगी में करतूतें करी हैं वो मैंने सारी एडिक्ट के ऊपर मेंशन कर दी हैं। कलिंगा वॉर के बारे में भी तभी तो इन्होंने लास्ट में मेंशन कर दिया था, ठीक है। तो ये एडिक्ट के थ्रू अपनी इन्फॉर्मेशंस पास करते हैं। ये तो थे मेजर एडिक्ट। इसके अलावा कुछ एडिक्ट ऐसे भी थे जो माइनर अशोकन एडिक्ट थे, उनके बारे में भी आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए। तो माइनर अशोकन एडिक्ट, सबसे पहले बात करेंगे रुमन देई, रुमन देई एडिक्ट। रुमन देई एडिक्ट कहाँ पे है? ये है लुम्बिनी में, लुम्बिनी नेपाल में, बर्थ प्लेस ऑफ बुद्धा। सबसे छोटा अगर पूछा जाए कौन सा माइनर एडिक्ट है तो रुमन देई एडिक्ट है। और इसमें बताया गया है एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कि कैसी एडमिनिस्ट्रेशन नहीं होनी चाहिए किसी भी एम्पायर में, किस कैसी एडमिनिस्ट्रेशन नहीं होनी चाहिए, दैट इज़ रुमन देई एडिक्ट में आपको मिल जाएगा। एक हमने पढ़ा भी कौशम्बी, कौशम्बी जो कि कहाँ पे लोकेटेड है, इलाहाबाद आ जाएगा, आज का प्रयागराज आ जाएगा, ये सारा भी याद रख लेना, प्रयागराज बोल लो या उस टाइम का इलाहाबाद बोल लो, ठीक है। तो वहाँ पे क्वीन एडिक्ट भी इसको बोलते हैं। कौरवाकी जो इनकी फेवरेट वाली थी, कारुवाकी, कारुवाकी, कारुवाकी के बारे में कहाँ पे मेंशन है तो कौशाम्बी एडिक्ट। वहाँ पे ये बताते हैं कि किस तरह से वो उनको समझाया करती थी कि फाइट में इंडल्ज होने की जगह डोनेशन किया करो। उसके बाद एक और आता है रामपुरवा। रामपुरवा कहाँ पे मिल जाएगा आपको? चंपारण डिस्ट्रिक्ट है। चंपारण कहाँ पे है? तो चंपारण आपके बिहार में आ जाता है। लौरिया नंदनगढ़ भी आ जाता है। लौरिया नंदनगढ़ भी कहाँ पे पड़ जाएगा? आपके बिहार में। लौरिया नंदनगढ़ ये भी कहाँ पे है? बिहार में है। कलिंगा एडिक्ट भी मिलेगा एक, कलिंगा एडिक्ट। इसमें इंफॉर्मेशन देते हैं वो, कलिंगा वॉर के बारे में नहीं देते, ये बोलते हैं कि पीस कितना इंपॉर्टेंस होता है किसी भी कंट्री के लिए, ठीक है। और उसके बाद एक और एडिक्ट मिल जाएगा आपको, सराई एडिक्ट मिलेगा, वो अफगानिस्तान में है, ठीक है। और ये बोलते हैं कि गवर्नमेंट की ज़मीन पे और लोगों की ज़मीन पे टैक्स भी लगता था, जिसको सीता अध्यक्ष बोलते थे, ठीक है। इस तरह से एक और पिलर मिल जाएगा आपको, सारनाथ पिलर मिलेगा। यक्ष और यक्षिणी के स्कल्पचर मिलेंगे, दीदारगंज अगेन कहाँ पे, दैट इज़ इन बिहार। उसके अलावा यहाँ पे स्तूप की बात करी गई है, तो स्तूप हम ऑलरेडी भी डिस्कस कर चुके हैं हमारे एन सी ई आर टी वाले लेक्चर्स में, बट एक बार फिर से कर लेते हैं। ये छतरी होती थी ऊपर, इसको बोलते थे छतरी। और छतरी में क्या रिप्रेजेंट करे जाते हैं? बुद्धा, धम्मा, संघा। ये एक रेलिंग सी होती थी, इसको बोलते थे हर्मिका, जो टॉप पे होती थी। एक रेलिंग नीचे लगेगी, उसको बोलेंगे वेदिका। क्या बोलेंगे? वेदिका। ये क्या है? ये है अंडा। उसके अलावा यहाँ पे रास्ता बना होगा और यहाँ पे गेट्स लगे होंगे हर डायरेक्शन में, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, इनको बोला जाता था तोरण्स। यहाँ पे चक्कर लेने के लिए, जैसे किसी की वर्शिप करते हैं ना तो फेरी नहीं लेते मंदिर की, तो वहाँ के लिए एक रास्ता बनाया गया था जिसको बोला गया प्रदक्षिणा पथ, प्रदक्षिणा पथ, ठीक है। अंडा, वेदिका, हर्मिका, छत्र और प्रदक्षिणा पथ, ये कुछ इंपॉर्टेंट सी चीज़ें हैं जो स्तूप के बारे में आपको पता होनी चाहिए। ओके, उसके बाद सोसाइटी के अंदर अगर देखें तो विडो की रीमैरिज अलाउ थी और डिस्ट्रिक्ट जो होती थी वो राजुका के अंडर आती थी, और राजुका हम देख लिए सेकेंड एडिक्ट में ये मेंशन करते हैं राजुका के बारे में। इसके बाद एक और मौर्यन किंग आते हैं, फोर्थ वन, बृहद्रथ। बृहद्रथ, ये जो बृहद्रथ हैं ये कहीं ना कहीं लास्ट मौर्यन रूलर हैं। इन्हीं के लड़के थे दशरथ, जिन्होंने अशोका के साथ मिलकर 84,000 स्तूप बनवाए थे। इन्होंने क्या किया, वैसे तो 9 मेजर स्तूप बन रखे थे, वहाँ से दोबारा से बुद्धा जी के रैलिक निकाले, अवशेष मतलब ऐश निकाली और उसकी हेल्प से थोड़ी थोड़ी डाल दी और 84,000 स्तूप्स बनवा दिए, ठीक है। तो लास्ट मौर्यन रूलर जो हैं वो मिलते हैं हमें बृहद्रथ। हुआ क्या था, इकॉनमी बहुत कम हो गई थी। अशोका इतना ज़्यादा इंडल्ज हो गए थे डोनेशन के अंदर कि वो ये भूल गए कि हमें अपनी इकॉनमी भी बूस्ट करनी थी। तलवार बिल्कुल ही रख दी थी ना, और उस टाइम पे एग्जिस्ट करने के लिए आपको लड़ना पड़ता था, तो उन्होंने लड़ाई वगैरह बिल्कुल ही छोड़ दी थी, जिस वजह से हम देखते हैं कि इकॉनमी बहुत ज़्यादा डाउन चली गई थी। तो बृहद्रथ को इतना स्ट्रॉन्ग एम्पायर मिला ही नहीं था, तो कहीं ना कहीं मौर्यन एम्पायर यहीं से वीक होना शुरू हो जाता है बृहद्रथ के टाइम से। इन्हीं का एक पुत्र आता है दैट इज़ दशरथा। दशरथा अपना अलग से काम करता है, जबकि मौर्यन एम्पायर उस टाइम पे ख़त्म हो चुका था। बृहद्रथ का एक मिलिट्री कमांडर हुआ करता था, मिलिट्री कमांडर जिसका नाम था पुष्यमित्र सुंगा। पुष्यमित्र सुंगा, पुष्यमित्र सुंगा किसके मिलिट्री कमांडर थे? तो बृहद्रथ के मिलिट्री कमांडर थे, ठीक है। और पुष्यमित्र क्या करते हैं, मार देते हैं किसको, बृहद्रथ को, और जनता को बोलते हैं कि आपके पास तो रूलर ही नहीं बचा है, और एक नई डायनेस्टी एस्टेब्लिश करते हैं दैट इज़ सुंगा, और ये थे ब्राह्मण। अब चलेगा दोबारा से ब्राह्मण का बोलबाला, कहीं ना कहीं बुद्धिज़्म और Jainism आप देखोगे यहाँ पे डिक्लाइन करता चलेगा, ठीक है। और सुंगा डायनेस्टी एक नई तरह से स्टार्ट हो जाएगी। पुष्यमित्र सुंगा के बारे में अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए इतना ही। इसके अलावा हम दो तीन चीज़ें जो और ऐड ऑन कर सकते हैं वो हैं कुछ टर्मिनोलॉजीज़। कुछ टर्म्स हो जाती हैं, इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, कई बार पूछ भी लिया जाता है, तो वो देख लेते हैं। पहले देखेंगे सबसे पहले इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। ये ओवरऑल देख रहे हैं हम मौर्यन एम्पायर का, इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा चल रहा था, ऑफिशियल्स कैसे हुआ करते थे। तो एक राइटर हुए हैं जिनका नाम था दांडिन। दांडिन की एक बुक थी दैट इज़ दश कुमार चरितम, दश कुमार चरितम। एक और राइटर हुए हैं जिनका नाम था पतंजलि। पतंजलि की भी एक इंपॉर्टेंट बुक आती है महाभाष्य, इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज आ जाते हैं जहाँ से हमें क्या पता चलता है कि मौर्यन एम्पायर की एडमिनिस्ट्रेशन कैसी थी। किंग को टाइटल दिया जाता था राजा का, ठीक है, और किंग ही हेड हुआ करते थे हर चीज़ के। कौटिल्य का कहना था कि जो राजा हैं वो एक पिता की तरह होने चाहिए, मतलब पिता जैसे अपने बच्चों को ट्रीट करता है ना, वैसे ही राजा को भी अपने जनता को ट्रीट करना चाहिए। और जो फर्स्ट रॉक एडिक्ट था ना, फर्स्ट रॉक एडिक्ट जिसमें बोला था कि हमें एनिमल किलिंग नहीं करनी चाहिए, नॉन वायलेंस को प्रमोट करना चाहिए, यानी कि अहिंसा के रास्ते पे चलना चाहिए, तो उसी एडिक्ट के ऊपर एक और चीज़ लिखी थी कि जो जितने भी लोग हैं वो मेरे पुत्र के समान हैं, ठीक है। और अगर एक्सटेंशन देखें मौर्यन एम्पायर का फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, तो नॉर्थ वेस्ट वाला रीजन भी इनके अंडर आ चुका था, अफगानिस्तान तक जा चुका था, इवन ईरान का भी कुछ पोर्शन आ चुका था, कर्नाटका वाला एरिया वहाँ तक एक्सपांशन था, साइड में उड़ीसा थे, और इधर देखें अगर तो काठियावाड़, काठियावाड़ आ जाएगा आपके गुजरात वाला एरिया। तो इतना ज़्यादा एक्सपांशन इन्होंने कर रखा था। जो मेन स्टेट हुआ करती थी इस टाइम पे वो तो मगध ही थी, बिहार वाले एरिया में जो मिलेगी आपको, और जो कैपिटल थी यहाँ पे वो पाटलिपुत्र थी। अब देखो पाटलिपुत्र को बनाया किसने था, उदयन ने बनाया था जाके हर्यंका डायनेस्टी में। इंपॉर्टेंस कहाँ पे देखने को मिल रही है, तो मौर्यन एम्पायर में देखने को मिल रही है। कौटिल्य दोबारा से बोलते हैं कि जो राजा होते हैं उसकी खुशी अपनी जनता में होनी चाहिए। कौटिल्य ने एक थ्योरी दी, क्योंकि कौटिल्य का रोल भी हम मौर्यन एम्पायर में सबसे ज़्यादा देखते हैं, जिसको बोलते हैं सप्तांगा थ्योरी। क्या बोलते हैं, सप्तांगा थ्योरी। तो देखो एक महल है, महल के अंदर अज्यूम करो क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। एक तो किंग होगा, किंग के लिए टर्म यूज़ कर ली राजा। किंग के पास क्या होना चाहिए, फोर्ट होना चाहिए, जिसको बोल दिया दुर्ग। दुर्ग यानी कि फोर्ट, किले। अब इतना बड़ा दुर्ग है तो आपके पास उसको चलाने के लिए पैसा भी तो होना चाहिए, ट्रेजर भी तो होना चाहिए, ट्रेजरी भी तो होनी चाहिए, तो उसको टर्म दे दी कोष। अब इतनी सारी चीज़ें आ गई तो प्रोटेक्शन भी तो होनी चाहिए। प्रोटेक्शन कौन देगी, आर्मी देगी। आर्मी को क्या दे दिया टर्म, दैट इज़ दंड। आर्मी क्या आ गई, दंड। अब इतनी बड़ी, इतना बड़ा किंगडम आपका बन रहा है तो आपके पास ऑफिशियल भी तो होने चाहिए जिनसे आप सलाह मशवरा कर सकें, तो ऑफिशियल भी होने चाहिए। ऑफिशियल के लिए टर्म दे दी अमात्य। और आपके एलाई भी तो होने चाहिए, इंटरनेशनल रिलेशन भी होने चाहिए, आपके नेबरहुड में भी बनने चाहिए, तो आपके एलाई होने चाहिए जिनको बोल दिया मित्र। एंड सातवीं चीज़, आपके पास जनता होनी चाहिए, आपके पास लैंड होनी चाहिए, आपके पास लोग होने चाहिए, तभी तो चलेगा, तभी तो राजा का काम है। अगर जनता होगी तभी तो काम चलेगा राजा का। तो जनपद, जनपद होनी चाहिए। ये सप्तांग थ्योरी थी, ये सात वर्ड जो हैं वो अपनी सप्तांग थ्योरी में मेंशन करते हैं। राजा, दुर्ग, कोष, दंड, अमात्य, मित्र और जनपद। इसके बाद इनके टाइम पे एक मंत्री परिषद भी हुआ करती थी, आज के टाइम पे जिसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बोलते हैं। तो मंत्री परिषद किसके टाइम पे हमें स्टार्ट होने को मिलता है, तो मौर्य एम्पायर में। और जो पावर थी सबसे ज़्यादा, जो सुप्रीम डिसीजन थे, अभी तो सिग्नेचर प्रेसिडेंट के होते हैं ना, पर एडवाइस कौन करते हैं, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर। उसी तरह से उस टाइम पे सिर्फ किंग के पास पावर हुआ करती थी कि क्या चीज़ को अलाउ करना है, क्या चीज़ को नहीं अलाउ करना है। और जब सिलेक्शन होती थी ना गवर्नमेंट ऑफ अमात्यस की, ऑफिशियल्स की, तो उसके लिए एक इंटरव्यू होता था और उस इंटरव्यू को टर्म दी गई है उपाद परीक्षा।
उपाद परीक्षा, उपाद परीक्षा का क्या मतलब है? इंटरव्यू। और कौटिल्य का मानना था कि जिसको भी मिनिस्टर बनना है वो ऑनेस्ट होना चाहिए, ठीक है, इंटेलिजेंट होना चाहिए, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें बोली जाती हैं इन द कौटिल्य की सप्तांग थ्योरी। और जो अमात्य हुआ करते थे, ऑफिशियल हुआ करते थे, वो सारे किसके अंडर आते थे? किंग के अंडर आते थे। और उनका सिर्फ काम क्या हुआ करता था? टू एडवाइस किंग। उसके अलावा सुपरिंटेंडेंट भी हुआ करते थे, उनको टर्म दे दी गई थी अध्यक्षा। अध्यक्षा, अध्यक्षा, ये कौन थे? सुपरिंटेंडेंट। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। डिफरेंट टाइप के पंद्रह बुक हमें पंद्रह पार्ट्स मिल जाते हैं अर्थशास्त्र में, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बताई गई हैं। तो वो पंद्रह बुक्स क्या हैं? ये पंद्रह बुक्स किसके हिस्से हैं? अर्थशास्त्र के ही हैं। सबसे पहले आप देखोगे एक है अध्यक्ष प्रचार। अध्यक्ष प्रचार, अध्यक्ष प्रचार में दो इंपॉर्टेंट शब्द मिलेंगे आपको, दैट इज अवाप और दूसरा तंत्रा। अवाप एंड तंत्रा। अवाप जो आपका अवाप था, इसमें इंटर स्टेट रिलेशन की बात करी गई है, इंटर स्टेट रिलेशन अवाप के अंदर। और तंत्रा के अंदर इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि राज्य के अंदर जो राजा का पूरा का पूरा महल है, तो वहाँ पे क्या चीज़ें चल रही हैं, तो इंटरनल रिलेशन के बारे में, इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कहाँ पे बात करी गई है? तंत्र के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। एक बोलते हैं कि 27 टाइप के टैक्सेस लगा करते थे, जिसमें से एग्जाम्पल देखें तो हम पढ़ चुके हैं लास्ट के लेक्चर्स में भी। एक था लावण्य धक्षा, पहले भी लगता था ये, इन्होंने भी कैरी फॉरवर्ड करा, लावण्य ध्यक्षा सॉल्ट के ऊपर हुआ करता था ये। उसके अलावा सीता अध्यक्षा, Sita is associated with field, तो मतलब जो एग्रीकल्चर के ऊपर टैक्स लगा करता था उसको बोलते थे सीता अध्यक्षा। उसी तरह से गणित अध्यक्षा, गणित अध्यक्षा, गणित शब्द से लग सकता है कि मैथमेटिक्स या पढ़ाई से रिलेटेड होगा, पर ये प्रोस्टिट्यूशन के ऊपर टैक्स लगा करता था, ठीक है। तो ये भी याद रखना। और टैक्स कलेक्शन के लिए बहुत सारे ऑफिशियल्स रखे गए थे, जैसे कि एक संग्रहित्रा, संग्रहित्रा ये रेवेन्यू को कलेक्ट किया करते थे, revenue, oh just a second, संग्रहित्रा तो आपके वैदिक काल में हुआ करते थे। यहाँ पे आगे थे सम्मारिता, सम्हारिता, सम्हारिता क्या किया करते थे? रेवेन्यू जो भी आता था उसको कलेक्ट किया करते थे, दैट इज सम्हारित्रा। वैसे ही सनीधिता भी होते थे, वो ट्रेजरर थे। एक फॉरेस्ट ऑफिशियल भी इन्होंने रखे थे जिनको बोलते थे अत्विका, अत्विका, ये फॉरेस्ट ऑफिशियल हुआ करते थे। और दंडपाल, दंडपाल नाम से ही पता लग रहा है, पुलिस ऑफिशियल्स को बोल दिया करते थे। नगरपाल जो सिटी के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करता था, नगरपाल लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखता था। प्रदेशती हुआ करते थे। प्रदेशती कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट, प्रदेशती, प्रदेशती हुआ करते थे क्रिमिनल कोर्ट के जज, जज ऑफ क्रिमिनल कोर्ट, ठीक है। प्रदेशिका हुआ करते थे, प्रदेशिका, प्रदेशिका का मेंशन अशोका के थर्ड पिलर के ऊपर ऑलरेडी मेंशन्ड है, ठीक है। तो प्रदेशिका, प्रदेशिका कौन हुआ करते थे? डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के chief, chief of district administration. Rajuka, Rajuka याद है ना, डिस्ट्रिक्ट किसके अंडर आती थी? राजुका के अंडर। राजुका का भी कहाँ पे मेंशन देखा था हमने? तो जो अशोका का मेजर पिलर नंबर कौन सा था? थर्ड वन था, ठीक है। तो वहाँ पे ये हमें इनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये रूरल एडमिनिस्ट्रेशन को देखा करते थे। वैसे ही रूरल एडमिनिस्ट्रेशन या युक्ता भी याद होगा आपको, युक्ता का भी थर्ड मेजर एडिक्ट के ऊपर मेंशन था। ये सबऑर्डिनेट हुआ करते थे, मतलब बाकी ऑफिशियल्स के अंडर काम किया करते थे, ठीक है। नायक भी हुआ करता था, तो नायक कौन होता था? पुलिस ऑफिशियल तो एक बड़ी टर्म थी, नायक जो होते थे सिटी लेवल डिफेंस में काम किया करते थे, सिटी लेवल डिफेंस, ठीक है। अब इनकी आर्मी के बारे में बात करें तो आर्मी इनकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हुआ करती थी। क्यों स्ट्रांग हुआ करती थी तो वो देख लेते हैं। लीड कौन करता था? सबसे पहले किंग, और किंग के अंडर कौन होता था? सेनानी होता था। ग्रीक सोर्सेज के अकॉर्डिंग ये बोला जाता है कि चार तरह के आर्मी हुआ करती थी इनकी। एक होती थी इन्फेंट्री, आज भी बनती है इन्फेंट्री वाली, ठीक है। एक होती थी कैवलरी जिसमें घुड़सवार हुआ करते थे। एक एलिफेंट का यूज़ करके ये आर्मी बनाया करते थे, और तीसरी होती थी रथों के साथ ये आर्मी बनाया करते थे। कौटिल्य का मानना था कि सारे के सारे वर्ण जो हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आपको इक्वली ट्रीट किया जाएगा, ऐसे नहीं होगा आप ब्राह्मण हो क्षत्रिय हो, क्षत्रिय ही सिर्फ आर्मी ज्वाइन करेंगे, नो, कोई भी वर्ण ज्वाइन कर सकता था। एंड जो नेवी थी, नेवी भी इनके पास प्रेजेंट थी। कैसे पता चलता है? क्योंकि जो हमने अभी देखी ना पंद्रह बुक्स, वहाँ पे हमें एक टर्मिनोलॉजी मिली है, दैट इज़ नाव अध्यक्षा, नाव अध्यक्षा। तो यहाँ से पता चलता है कि यस नेवी भी यहाँ पे प्रेजेंट हुआ करती थी। तो that is about their army. Even जो इंडिका बुक है ना, इंडिका किसने लिखी थी? मेगस्थनीज ने लिखी थी। तो यहाँ पे बुक का ही नाम लिखती हूँ, मेगस्थनीज ने लिखी थी। इंडिका बुक में बोला जाता है एक term that is flotilla of boats. तो इनके पास जब बहुत सारे समुद्री जहाज थे तो मतलब इनके पास नेवी, नेवी जो थी वो आराम से प्रेजेंट थी। वहीं के पे कौटिल्य की जो अर्थशास्त्र बुक है वहाँ पे भी नेवी का मेंशन करा गया है। कैसे मेंशन करा गया है कि जब भी वॉर लाइक सिचुएशन बनेगी तो क्या क्या होगा। तो एक तो नॉर्मल आर्मी हुआ करती थी, यानी कि अगर किसी के घर में पहले से कोई आर्मी में इन्वॉल्व है वो आगे भी उसको पास ऑन कर सकता है। तो मतलब कुछ ट्रूप्स ऐसे मिलेंगे जो कि हेरिडिटरी होंगे, मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन चलते ही जाएंगे।
जब वॉर लाइक सिचुएशन बनती थी तो फॉरेस्ट ट्राइब से भी सप्लाई हुआ करती थी, सप्लाई बाय फॉरेस्ट ट्राइब, यानी कि जब ऐसी सिचुएशन बन जाती थी कि आर्मी की कमी पड़ सकती है तो फॉरेस्ट ट्राइब भी अपने लोगों को भेज दिया करती थी आर्मी ज्वाइन करने के लिए। और इवन और कौन सप्लाई करता था जो आज भी चलता है, तो फॉरेन एलाइज, जो आपकी नेबरिंग कंट्रीज़ अच्छे आप जिनके साथ रिलेशन होते हैं, वॉर लाइक सिचुएशन में वो अपनी आर्मी को डिप्लॉय कर देते हैं। और इवन हायरिंग भी होती थी, कब, जब बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी लग जाती थी, ठीक है। तो ये तीन जो आपने देखे लास्ट के, तो ये इमरजेंसी के टाइम पे हुआ करते थे ये तीन। और ये तो चल ही रहा था हेरिडिटरी ट्रूप्स, जब शांति है तब भी तो आपको आर्मी चाहिए होती थी, तो ये चल रहा था। स्पाई सिस्टम था, एस्पियोनेज जिनको बोलते हैं, सीक्रेट एजेंट्स इनके पास हुआ करते थे, और उसके लिए एक टर्म यूज़ कर ली थी, दैट इज़ गूढ़ा पुरुषास। गूढ़ा पुरुषास, ये सीक्रेट एजेंट्स हुआ करते थे। और एक और मिलती है पति वेडकास, पति वेडकास, पति वेडकास भी कौन हुआ करते थे, मैसेंजर या फिर स्पाइस। तो ये जो पति वेडकास है ये हमें टर्म मिल जाती है इंडिया वाली साइड से, और गुड़ा पुरुषास ये भी हमें डिफरेंट बुक सोर्सेज हैं, जो इंडियन बुक सोर्सेज हैं वहाँ पे टर्मिनोलॉजी मिल जाती है फॉर द सीक्रेट एजेंट, ये सीक्रेट एजेंट्स, ठीक है। उसके अलावा ये तो होगी आर्मी की बातें। अब रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कैसी थी इनकी, तो समारिता के बारे में हमने पढ़ा जो कि रेवेन्यू कलेक्ट किया करता था। तो यहाँ पे देखेंगे रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कैसी थी, तो टैक्सेस लगाया करते थे ये। टैक्सेस में सबसे पहले आता है भाग, फिर आता है बलि, तीसरा आता है उदाका भाग। ये जो भाग हुआ करता था ना, ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे वन सिक्स्थ होता था, कहीं जगह पे वन एट्थ भी होगा, कहीं जगह पे वन टेंथ भी होगा। किसके ऊपर? Of agricultural produce, that is the first thing. बलि क्या होती थी? ये हुआ करती थी वॉलंटरी ऑफरिंग्स। उदाका भाग क्या होता था? वाटर टैक्स, ठीक है। उसी तरह से कई बार एमरजेंसी आ जाती है अगर स्टेट के ऊपर, तो एमरजेंसी के लिए लगता था प्राणाया। प्राणाया क्या होता था? ये होता था इमरजेंसी टैक्स। जब मतलब रिसोर्सेज कम है और वॉर लाइक सिचुएशन बन रखी है तो इमरजेंसी टैक्स ले लिया जाता था, और उसके लिए टर्मिनोलॉजी क्या यूज़ करी थी? प्राणाया। इवन इरिगेशन टैक्स भी लगता था, तो सेतु से याद रख लो, सेतु बंद। सेतु क्या होता है? डैम होता है ना, तो पानी होता है वहाँ पे, तो पानी वाली related irrigation tax, irrigation tax. बहुत सारा रेवेन्यू माइंस, मेटल में जो वर्क करते थे, लिकर पे जो वर्क कर रहे थे, ट्रेडिंग कर रहे थे, उनके ऊपर भी टैक्स लगता था। कुछ टैक्स जो था वो जिसको बोलते हैं पिंडाकारा टैक्स। पिंडाकारा, पिंडाकारा किससे लिया जाता था? जो पीजेंट्स हुआ करते थे, पीजेंट जो टैक्स पे करते थे उनको बोलते थे पिंडाकारा, ठीक है, पिंडाकारा, दैट इज़ इंपॉर्टेंट. अर्थशास्त्र में बोला गया है कि जो राजा होता है ना, उसको कैसे टैक्स लेना चाहिए अपनी जनता से। जैसे कोई मधुमक्खी फ्लावर से नेक्टर निकाल रही होती है, अपना फूड निकाल रही होती है, जूस पी रही होती है, उस तरह से।
ओके, और ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट को चेक करने के लिए कार्मिकास को रखा गया था। कार्मिकास, कार्मिकास कौन हुआ करते थे? ये क्लर्क हुआ करते थे कार्मिकास। इनका काम होता था रेवेन्यू जो भी कलेक्ट हुआ है उसके ऊपर चेक रखना। जुडिशियल एंड पुलिस डिपार्टमेंट भी देख लेते हैं कैसा था। जुडिशियल एंड पुलिस डिपार्टमेंट, दंडपाल तो हमने देख लिए, पुलिस को ही क्या बोलते थे, दंडपाल भी बोलते थे, पर इनकी एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलती थी? सबसे पहले दो तरह के कोर्ट्स मिलेंगे आपको, दो तरह के न्यायालय मिलेंगे। एक मिलेगा आपको क्रिमिनल्स के लिए जो आज भी जैसे मिलता है, एक मिलता है सिविल के लिए। आज बुक्स अलग अलग कर दी हैं, कोर्ट तो सेम ही रहता है, ठीक है। और एक मिलेगा सिविल। जो क्रिमिनल कोर्ट था उसको बोलते थे कंटक शोधम। क्या बोलते थे? कंटक शोधम। कंटक शोधम कौन सा? जो आपका क्रिमिनल कोर्ट हुआ करता था। सिविल कोर्ट के लिए धर्मस्थीय, धर्मस्थीय ये होता था सिविल कोर्ट, ठीक है। और जो जुडिशरी के हेड हुआ करते थे वो कौन होते थे अल्टीमेटली? किंग। तो यहाँ पे जो सुप्रीम पावर दे रखी थी वो किंग को होती थी। और अगर विलेज लेवल पे कोई न्याय प्रोवाइड करना होता था तो उसके लिए ग्राम सभा बनाई गई थी। ग्राम सभा, क्योंकि सारे तो राजा के पास नहीं आ सकते ना, क्योंकि राजा ही हेड थे जुडिशरी के भी, तो राजा के पास नहीं आ सकते थे सारे, इस वजह से ग्राम सभा बना दी गई थी। एम्पायर को फर्दर डिवाइड कर दिया था छोटे छोटे हिस्सों में, जैसे एम्पायर को पहले प्रोविंसेस में डिवाइड कर दिया, प्रोविंसेस, प्रोविंसेस को टर्म दे दी गई चक्रास। प्रोविंसेस, प्रोविंसेस के बाद प्रोविंसेस को डिवाइड कर दिया गया डिस्ट्रिक्ट के अंदर। डिस्ट्रिक्ट को बोल दिया गया विषय, और विषय को जो हेड करता था उसको बोल दिया विषयापति। डिस्ट्रिक्ट को फर्दर डिवाइड कर दिया गया था सब डिस्ट्रिक्ट के अंदर। सब डिस्ट्रिक्ट में जब डिवाइड कर दिया तो उनको बोला गया स्थान्यास, और जो स्थान्या का हेड होता था उसको बोल दिया स्थानिक। ये बेसिकली 800 विलेजेस का ग्रुप हुआ करता था। 800 विलेजेस कौन सा? दैट इज स्थान्यास। इसके अलावा नेक्स्ट अगर देखें तो ग्रुप ऑफ 400 विलेजेस भी आता है, यानी कि यूनिट को हम छोटा करते जा रहे हैं। तो जो 400 का ग्रुप बनता था उसको बोलते थे द्रोणमुखा। क्या बोल देते थे? द्रोणमुखा। द्रोणमुखा 400 विलेजेस का ग्रुप हुआ करता था। और एक स्थानीय, एक स्थानीय किसके बराबर हो गया? द्रो, दो द्रोणमुखा का हो गया, ठीक है। वैसे ही खारवातिकास, खारवातिकास क्या हुआ करते थे? खार वातिकास, खारवातिकास में आते हैं 200 विलेजेस, और 100 विलेजेस के ग्रुप को बोलते थे संग्राम्स। ये कितने? 100 विलेजेस का ग्रुप, ठीक है। तो इस तरह से एम्पायर की आप देख सकते हो किस तरह से इन्होंने डिवीजन कर दी थी। सिटी लेवल, सिटी यानी कि शहरों में जो एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करती थी वो थोड़ी सी और अलग मिल जाएगी आपको। सिटी लेवल एडमिनिस्ट्रेशन अगर देखें, अर्थशास्त्र जो कि किसने लिखी थी? कौटिल्य। अर्थशास्त्र के अकॉर्डिंग देखें तो एक टर्म मिलेगी आपको नगरकास। नगरकास जो होते थे ये सिटी के हेड हुआ करते थे, they were the head of city, और इनके अंडर सुपरिंटेंडेंट भी काम किया करते थे, और फर्दर इनको असिस्ट करते थे गोपाज और, अभी एक टर्म पढ़ी आपने, गोपाज और स्थानिकास, ये इनको हेल्प किया करते थे, ठीक है, कामकाज में।
मेगस्थनीज के अकॉर्डिंग छः कमेटीज़ बनाई गई थी। छः कमेटीज़ कहाँ पे मेंशन है? इंडिका बुक के अंदर मेंशन है। और छः कमेटी क्या क्या हुआ करती थी? फर्स्ट जो आएगी आपकी that was for the industry. अब देखो जहाँ पे शहर होगा इंडस्ट्री तो होगी। सेकंड कमेटी चेक करती थी ट्रेड एंड कॉमर्स को। थर्ड कमेटी चेक किया करती थी टैक्सेशन, टैक्स सभी पे कर रहे हैं या नहीं। फोर्थ कमेटी क्या चेक करती थी? मैन्युफैक्चर्ड आर्टिकल्स को सेल किया या नहीं, स्टोरेज ही तो नहीं कर रहे लोग, मैन्युफैक्चर्ड आर्टिकल्स की सेलिंग। फिफ्थ कमेटी क्या चेक करती थी? तो बर्थ और डेथ का रजिस्ट्रेशन देखती थी ये, कि किसी का अगर बर्थ हुआ है तो उसको रजिस्ट्रेशन करवाया या नहीं करवाया, किसी की डेथ हो गई है तो उसका डेथ सर्टिफिकेट बना या नहीं बना। सिक्स कमेटी ये चेक करती थी कलेक्शन, कि टैक्सेशन कमेटी ने कलेक्ट करा है प्रॉपरली टैक्स या नहीं। तो that was under the these six committees, ठीक है। और इकॉनमी अगर देखें तो ऑक्यूपेशन, डोमेस्टिकेशन भी आ जाएगी, एग्रीकल्चर भी आ जाएगा, और इवन टैक्स काफ़ी अच्छा आ जाता था। कौटिल्य ने रिप्रेजेंट करा है लैंड को, तो इकॉनमी भी लिख ही देते हैं, तो वो तो आप लिखोगे, डोमेस्टिकेशन आ गया, आपके एग्रीकल्चर आ गया, इरिगेशन आ गया। उसके अलावा कौटिल्य ने क्या किया, जो ज़मीन थी उसको कुछ हिस्सों में डिवाइड कर दिया। जैसे कुछ हिस्से को बोल दिया कृष्ट। कृष्ट कौन सा एरिया होता था? जो कल्टीवेबल होता था, जिसमें खेती करी जा सकती थी, that was कृष्ट। तो ऑपोजिट क्या हो जाएगा? अकृष्ट। अकृष्ट कौन सा था? जिसमें कल्टीवेशन नहीं हो सकती थी। एक बोल दिया स्थल। स्थल जो होता था ये कृष्ट और अकृष्ट को ऐड ऑन कर लो तो बन जाएगा एंटायर लैंड, तो पूरा का पूरा ज़मीन जो है उसको क्या बोल देते थे? स्थल। और इसके अलावा कुछ जो एरिया था उसको बोल दिया गया अधेवा मरकटा। अधेवा मरकटा, अधेवा मरकटा बोला गया कि ये वो तरह का लैंड हुआ करता था जिसको बारिश चाहिए होती थी अगर उसमें कल्टीवेशन करनी है, अगर बारिश नहीं हुई तो वो सूखा रहता था, ठीक है। और इरिगेशन हमने देख लिया, इरिगेशन के इंपॉर्टेंट सोर्स, इन्होंने एक लेक बनवाई थी जिसका नाम था सुदर्शन लेक। तो इरिगेशन काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट थी for the special purpose of irrigation. अब देखो उस टाइम पे एक खास बात, मगध में थे ना मौर्यंस, मेन जो उनका हेडक्वार्टर था वो कहाँ पे था? मगध में था, which is in Bihar. Bihar से गए गुजरात में ताकि उनको इरिगेशन के लिए एक लेक दी जा सके। तो टाइम कैसे फ्लक्चुएट कर जाता है। आज बिहार में जहाँ अनएम्प्लॉयमेंट है वहीं पे गुजरात में आप नोटिस करोगे कि कितना फ्लरिश कर रहा है, ठीक है। तो ये टाइम टाइम की बात होती है। और तो सुदर्शन लेक कहाँ पे थी? गुजरात में सुदर्शन लेक। कौन सा रीजन? जूनागढ़ वाला एरिया, ठीक है। और इसके अलावा टैक्स लग रहा था इरिगेशन के ऊपर, सेतु बंद जिसको हमने बोला। और ये लोग ट्रेड भी कर रहे हैं, ट्रेड के ऊपर भी इनको इनकम आ रहा है। ट्रेड कहाँ कहाँ पे कर रहे हैं? तो अफगानिस्तान में भी कर रहे हैं। कैसे पता चलता है? क्योंकि वहाँ पे हमें एक एडिक्ट मिला है जिसका नाम है लगमन एडिक्ट। लगमन एडिक्ट में ये मेंशन करते हैं that we are doing trade with the Mauryans. तो अफगानिस्तान में ट्रेड भी किया करते थे ये।
ठीक है, तो that is all about the economy. उसके अलावा मिंटिंग करते थे। मिंटिंग का क्या मतलब होता है? कॉइन्स बनाना, मिंटिंग, ठीक है, मिंटिंग कर रहे हैं ये और लिकर बना रहे हैं, तो वहाँ से भी इनकी इकॉनमी जनरेट हो रही है। Pottery, pottery northern black polished ware, ठीक है, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, तो वो बना रहे हैं उसको। कॉइन्स डिफरेंट डिफरेंट तरह के आएंगे। स्वर्ण हमने देख लिया, स्वर्ण गोल्ड के लिए टर्म यूज़ करी गई है। काकिनी, काकिनी कॉपर के लिए यूज़ करा गया है। कॉपर कैसा? लो क्वालिटी का, तो एक बढ़िया क्वालिटी का भी होगा ना, तो उसको मशक बोल दिया, मशक, तो ये गुड क्वालिटी का होता था। एंड एक सिल्वर, सिल्वर के लिए टर्म यूज़ करी गई पन्ना, सिल्वर, ठीक है। और जब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हो रही हैं चीज़ें तो उनके ऊपर भी ये टैक्स लगा रहे हैं। तो परमेशिया, प्रमेशिया एक टर्म लिख लो चाहे से, प्रमेशिया, प्रमेशिया इंपोर्ट के ऊपर लगता था, प्रमेशिया। और एक्सपोर्ट के ऊपर लगता था निष्कर्मा, निष्कर्मा, ये किस पे लगता था? ये लगता था एक्सपोर्ट के ऊपर, ठीक है। ट्रेड रूट्स बहुत सारे थे, ट्रेड गिल्ड्स भी इन्होंने बनाए थे। सोसाइटी अगर देखें तो आप नोटिस कर सकते हो कि ज़्यादा डिवीजन नहीं मिलती, क्योंकि सभी को अलाउ कर दिया जाता था इन वन वे और अदर वे, तो ज़्यादा डिवीजन नहीं मिलती, नो शार्प डिवीजन जो वर्ण सिस्टम में हम देखते हैं। बाकी स्ट्रेटिफाइड तो है, मेंशन तो करा गया है, शूद्र वैश्य क्षत्रिय टर्म्स यूज़ तो हुई हैं। उसके अलावा पर टर्म्स यूज़ हुई हैं पर वर्क के ऑक्यूपेशन के बेसिस पे हुई हैं। उसके अलावा पीजेंट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे सोसाइटी में। पीजेंट के ऊपर पिंडा कारा, जो टैक्स पड़ा ना हमने पिंडा कारा, तो वो टैक्स है किसके ऊपर? पीजेंट्स के ऊपर। क्राफ्टमैन भी हमें मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और डाइवोर्स भी अलाउड था, और अकॉर्डिंग टू कौटिल्य मोक्ष प्राप्ति क्या होती है? डाइवोर्स, वेरी डेंजरस। डाइवोर्स को उन्होंने मोक्ष बोला था। एंड स्लेवरी भी बताई गई है, स्लेवरी का भी मेंशन है। तो स्लेवरी दस तरह की हुआ करती थी, दस टाइप की स्लेवरी मिल जाती है। अनटचेबिलिटी, छुआछूत की दिक्कत भी देखी गई है, untouchability was prevalent. And women की पोजीशन ठीक भी थी नहीं भी थी, क्योंकि विडो रीमैरिज अलाउ थी, विडो रीमैरिज अलाउ थी, पर at the same time prostitution भी चल रहा है, प्रोस्टिट्यूशन चल रहा है, और साथ में सती सिस्टम भी चल रहा है। तो कहीं ना कहीं डिटीरियोरेशन आप देखोगे ही विमेन की पोजीशन में भी। तो इसके साथ होता है आपका completion of the Mauryan empire. अब देखेंगे हम जब बृहद्रथ, याद है ना, चौथा किंग आया था मौर्यन में, बृहद्रथा, बृहद्रथा को किसने मारा था? उन्हीं के मिलिट्री कमांडर पुष्यमित्र सुंगा, जो कि ब्राह्मण है। तो एक नई डायनेस्टी यहाँ पे एस्टेब्लिश होने वाली है, that is the Sunga dynasty, ठीक है। तो अभी का लेक्चर यहीं पे बाइंड अप करते हैं, नेक्स्ट करेंगे सुंगा डायनेस्टी से स्टार्ट। टिल देन रिवाइज कर लेना इसको। If you like the video do like and share as well as subscribe my channel. Thank you everyone, have a nice day.